JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, your JEE coach, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं बच्चों मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर। तो कुछ मैग्नेटिक फिनोमिनन होते हैं जिन पे बेस्ड JEE मेन में बहुत सवाल आते हैं, बेशक बोर्ड्स के भी बहुत ही फेवरेट टॉपिक्स में से ये सारे टॉपिक्स होने वाले हैं। तो तीन टॉपिक करेंगे हम। पहला टॉपिक है परमानेंट मैग्नेट्स, उसके बाद अर्थ मैग्नेटिज्म, उसके बाद मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ पे आएंगे। तो परमानेंट मैग्नेट्स क्या होती है? जो मैग्नेट्स के साथ हमने बचपन में बहुत खेला है, जहाँ पे लाइक पोल्स रिपेल करते हैं, अनलाइक अट्रैक्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें हमें थोड़ी बहुत मालूम है, लेकिन ये वर्क कैसे करता है वो सारी चीज़ें और कैसे क्वेश्चन अल्टीमेटली JEE मेन में आते हैं। jee advanced का टॉपिक नहीं है बच्चों, ये JEE मेन प्योरली उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये सीरीज अपन बना रहे हैं और डेफिनेटली बोर्ड एग्जाम में भी बहुत आपको ये हेल्प करने वाला है। So if you coming to this channel for the very first time, यहाँ पे हाईएस्ट क्वालिटी के सारे लेक्चर्स फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलते हैं। और अब तक अगर आपने ये चैनल नहीं फाइंड किया था तो that's okay, आप लोग बहुत सारे लेक्चर्स देखेंगे, कवर अप करेंगे, लेकिन भूलिएगा मत to subscribe this channel, make sure to press the bell icon. Unacademy JEE is the number 1 educator का टीम जो कि आपको free and highest quality education regularly देता है। हम लोग तीसरे साल में यहाँ पे पढ़ा रहे हैं और जब भी आप लोग इस रेवोल्यूशन को सपोर्ट करें, #JEELiveDaily से ज़रूर शेयर करें। यहाँ पे एक शेयर बटन है, use the hashtag JEELiveDaily, @jayant Nagda Instagram पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे आप मुझे जब भी शेयर करें, टैग कर सकते हैं अपने पोस्ट पे। This is how we keep in touch. Insta पे भी हम लोग बहुत रेगुलरली लाइव इंटरेक्टिव सेशंस करते हैं, बातचीत करते हैं, स्ट्रैटेजी करते हैं। साथ साथ सारे लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे बच्चों livedaily.me/JEE। इस लिंक को विदाउट स्पेसेस URL box में आप लिखेंगे, एंटर मारेंगे, सारे लेक्चर्स सारे नोट्स एक ही जगह पे, हाईएस्ट क्वालिटी है, तो देखते रहिए। और साथ साथ हमारा एक टेलीग्राम चैनल है जहाँ पे आपको टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करके Unacademy JEE सर्च करना है, उसको फॉलो अप कर लेने से आपको पूरा शेड्यूल, जो 11th 12th के लेक्चर्स यहाँ पे चलते हैं उसका पूरा शेड्यूल और डेफिनेटली आपको नोट्स भी वहीं पे मिलेंगे। मेक श्योर आप टेलीग्राम पे हैं, मेक श्योर आप फेसबुक पे है, इंस्टाग्राम पे है, और अगर इन चैनल्स पे नहीं है तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे ज़रूर रहे बच्चों। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे भी आप लोग मुझे जयंत से फाइंड कर सकते हैं। वहाँ पे भी हम बहुत सारी फ्री क्लासेस, जिनको स्पेशल क्लासेस बोलते हैं, वो करते हैं। unacademy.com/jayantnagda या अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे आपको क्या मिलता है, आपको एक ऐसा माहौल मिलता है जहाँ बहुत सारी प्रैक्टिस हम लोग करते हैं, चाहे कोई भी एग्जाम हो, स्पेशली कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जो आपको इस तरह की एक पोल बाउंड प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। उसके अलावा अपन ने बहुत सारे doubt clearing session, strategy interactive sessions किए हैं और आप उन सभी को देख सकते हैं एब्सोल्युटली फ्री। तो visit the profile and you will find out कि किस तरह से हम डे बाय डे इंप्रूव करते जा रहे हैं उस फॉर्मेट के लिए जहाँ पे एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस बच्चों टाइम लिमिट के अंदर आपको सॉल्व करने होते हैं, लेकिन अपने जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये बाएं हाथ का खेल है, क्योंकि उन्होंने धीरे धीरे day by day, week by week, month by month practice करके इंप्रूव किया है और डेफिनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी लिए हैं अपने पहले ही बैच से। अपना जो JEE प्रॉपर का पहला बैच था उससे अंडर 15 में रैंक आया है। तो what not बच्चों, आप ही की तरह Unacademy JEE पे पढ़ने वाले ब्रातिन ने, जिस तरह से इसके साथियों ने भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स लाए हैं, आप भी ला सकते हैं। JEE मेन बहुत ही आसान चीज़ होती है, JEE advance वो चीज़ होती है जिसके लिए हम लोग इतना रेगुलरिटी रखते हैं इस चैनल पे। तो make sure you following everything, make sure every free content. In fact description में भी आपको बहुत सारी कॉम्बैट वगैरह की लिंक्स मिलती है, डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेंगी अपने बैचेस ईमर्ज जो कि 11th है और इवॉल्व जो कि 12th का बैच है उनकी लिंक भी। अपकमिंग JEE main के लिए भी बहुत सारे कोर्सेज हम लोग कर रहे हैं। 21 एस्पिरेंट्स आपके बहुत सारे कोर्सेज, नया कोर्स इग्नियस बैच भी चालू हो गया है। जो भी बच्चे ड्रॉप लेने का भी सोच रहे हैं, let me tell you at the end of the video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे बहुत सारे बैचेस हर हफ्ते हर महीने इनफैक्ट चलते हैं, क्योंकि अपने Unacademy JEE पे बहुत सारे ऐसे एजुकेटर्स हैं जो पहले कोटा में पढ़ाते थे। आप लोग को कोटा जाने की अब ज़रूरत नहीं बच्चों, कोटा के Bansal, Nucleus, Vibrant coaching classes के भी बैचेस अपने Unacademy सब्सक्रिप्शन पे चलते हैं। वो ऑथर्स जिनकी बुक आप ऑलरेडी फॉलो करते हैं, DC Pandey sir, N Awasthi sir, MS Chauhan sir, उनके भी बैचेस चलते हैं। तो इन सभी वर्ल्ड क्लास एजुकेटर्स से लाइव सीखने का मौका आपको मिलेगा Unacademy की लर्निंग ऐप पे, unacademy.com पे, उसे चेकआउट ज़रूर करें। एंड ऑफ the video में मैं आपको बैचेस की इन्फॉर्मेशन दूंगा। बहुत सारा as I said free content है डिस्क्रिप्शन में, आपको jee live daily आप लोग के लिए एक टेस्ट सीरीज है वो भी मिलेगी, और डेफिनेटली आपको Unacademy कॉम्बैट भी देना चाहिए जो कि बहुत सारे प्राइजेस जीतने का मौका देता है। तो उन सभी को आप लोग अनलॉक करेंगे जयंत कोड से, फ्री कंटेंट को, स्पेशल क्लासेस को, वन शॉट रिविजन्स को जो मैंने अपनी प्रोफाइल पे आपको बताया मौजूद है, उनको आप फ्री में देख सकते हैं with the code Jayant. Unlock करने के बाद आपको किसी पॉइंट पे लगे कि आपको सारे एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज, सारे की सारी रिकॉर्डिंग, लाइव क्लासेस, मटेरियल आपको प्रिंटेड फॉर्म में भी अब ICONIC में मिल रहा है और बहुत सारी प्रैक्टिस चाहिए, तो 2100 पर मंथ का प्लान आप ले सकते हैं। अगर आप JEE की जस्ट शुरुआत कर रहे हैं, अगर आपने JEE की शुरुआत ऑलरेडी कर दी है, आपके पास लाइफ में एक ही साल है जैसे ड्रॉपर्स को होता है, तो एक साल का प्लान ले सकते हैं। इस कोड जयंत के साथ आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलता है और साथ साथ जब भी आप ये कोड यूज़ करते हैं, I get to know यार कि आप लोग इस यूट्यूब चैनल से अपने Unacademy सब्सक्रिप्शन पे आ रहे हैं। वहाँ पे सभी एस्पिरेंट्स के लिए बहुत सारे बैचेस चल रहे हैं, just drop in and say hello, और बहुत सारी चीज़ें अपन वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। बच्चों साथ साथ आपको मैं ये बता दूँ कि हमने मैग्नेटिज्म ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है इस चैनल पे। हम लोग इनफैक्ट बहुत दिनों से बहुत अच्छी तरह की मस्तियाँ कर रहे हैं। जो बच्चे वो मिस आउट कर रहे थे कोई दिक्कत नहीं, बट एक बात मैं ज़रूर बोलूँगा कि यस बच्चों, आपको कुछ कंसेप्ट जो मैग्नेटिज्म में मैग्नेटिक फोर्स और मैग्नेटिक फील्ड के इन सीरीज़ में मैंने ऑलरेडी बता दिए, उनको मैं इस लेक्चर में यूज़ करूँगा। हालांकि वो बहुत बेसिक से कंसेप्ट है, तो उनको मैं जल्दी से रिवाइज कराऊंगा और यूज़ करूंगा। और डेफिनेटली कुछ ऐसे नए कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको हम आज मास्टर करेंगे, उन पर बहुत सारी प्रैक्टिस भी करेंगे। तो सबसे पहली बात कि मैग्नेटिज्म होता क्या है। ऐसे कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि अपने आसपास भी हमने कई बार देखा होगा कि कैसे एक ऑब्जेक्ट दूसरे को अट्रैक्ट करती है ना, कैसे अट्रैक्शन का और इनफैक्ट रिपल्शन का भी एक फिनोमिनन अल्टीमेटली हम रिस्पॉन्सिबल मानते हैं कि मैग्नेटिज्म उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। और ये होता कैसे है, ये अल्टीमेटली होता कैसे है, इसको इनफैक्ट सबसे पहले देखा गया एंशिएंट ग्रीस में। बच्चों एंशिएंट ग्रीस में एक टाउन था मैग्नीसिया, वहाँ पे बहुत सारे लोगों को ऐसी एक पत्थर मिली जो इस तरह की एक प्रॉपर्टी शो करती थी कि आयरन के जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं उनको वो अट्रैक्ट करता है। तो इस पत्थर में क्या था, उन्होंने पता लगाया इस पत्थर में आयरन के ही कुछ ओर्स थे, आयरन के अलावा उसके जो साथीगण हैं निकल, कोबाल्ट है ना, ये सब भी इस तरह की प्रॉपर्टी शो करते हैं। तो इस तरह का अट्रैक्शन और रिपल्शन जब भी शो हुआ, वो बेसिकली हम ग्रीस में एक मैग्नीसिया टाउन है उसको रेफर करते हैं कि हाँ यार वहाँ पे जो पत्थर मिले थे, और अल्टीमेटली उन्हीं पत्थर को हम मैग्नेट्स बोल देते हैं। तो yes, for the very first time the magnetic phenomenon was observed in naturally occurring magnets which were basically in the form of rocks, है ना। ये कहाँ देखा गया? एंशिएंट ग्रीस में, मैग्नीसिया नाम के टाउन में। अच्छा, ऐसा देखा गया तो लोगों को ऑब्वियसली क्यूरियोसिटी बनी, ये असल में वर्क कैसे करती है, क्या होता है। उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए और एक मोटा मोटा आइडिया जो आज भी हमको है, मतलब हर किसी को है, ऐसा नहीं कि साइंस स्टूडेंट्स को ही पता है कि भाई जो ऑपोजिट पोल्स अट्रैक्ट करते हैं या लाइक पोल्स या सेम पोल्स होते हैं वो रिपेल करते हैं। ये फंडा I think सभी को पता है, जो लोग साइंस से नहीं जुड़े हैं उनको भी पता है। बट जब हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं ना इस तरह के, तो अलग ही मज़ा आ जाता है। देखना कहाँ पे इस एक्सपेरिमेंट में अगर रिपल्शन हो रहा है, अगर अल्टीमेटली किसी तरह का रिपल्शन हो रहा है, हम जिम्मेदार मानेंगे यहाँ पे किस तरह के पोल्स होंगे, लाइक पोल्स होंगे या सेम पोल्स होंगे जो कि एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं। On the other hand, on contrary, attraction का फिनोमिनन भी होने वाला है। तो ऑपोजिट पोल्स जिस तरह से अट्रैक्ट करते हैं, शुरू में रिपेल कर रहे थे, इसको आपने 180 डिग्री टर्न किया और अट्रैक्ट करने लगी है, ये हो कैसे रहा है, ये सारी चीज़ें हो कैसे रही? तो जो अल्टीमेटली यहाँ पे दो पोल्स होते हैं, यहाँ पे जो दो पोल्स होते हैं उनमें से एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। ये हर एक मैग्नेट में मौजूद होता है, हर एक मैग्नेट में इस तरह के दो एंड्स होते हैं, दो पोल्स होते हैं, जिनको हम नॉर्थ और साउथ बोलते हैं। और यस, नॉर्थ पोल का जो नेचर है वो एक पॉजिटिव चार्ज की तरह है, वहां से in fact magnetic field lines emerge भी करती है। साउथ पोल का नेगेटिव चार्ज की तरह होता है, बट ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करते, ये साथ में ही हमेशा एग्जिस्ट कर रहे हैं। इन्होंने अपना एक मानस बनाया कि भाई अब हम जिएंगे साथ और मरेंगे साथ। तो we will see how exactly magnetic monopoles do not exist as मतलब टिल डेट, और कैसे ये फिनोमिनन भी क्या है, इसका की भी क्या रीजन है, इसी लेक्चर में हम कवर कर लेंगे, don't worry. But yes, अभी तक हमने जो चीज़ें पढ़ ली है उनको हम एक बार, ये सारी चीज़ें भी हमने पढ़ी है बाय the way, है ना। जो बच्चे इस चैनल पे थोड़ा सा लेट आए उनके लिए मैं रिवाइज करवा रहा हूँ। और याद होगा आपको अपन ने मैग्नेटिक फील्ड के लेक्चर 2 में एक सर्कुलर कॉइल की वजह से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ड्रॉ करी थी। एक सर्कुलर कॉइल जिसके अंदर करंट है आई, करंट की डायरेक्शन पे डिपेंड करता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसे बनाएंगे। इनफैक्ट हम यहाँ पे right hand thumb rule use करते हैं to find the direction of the magnetic field. कैसे यूज करते हैं? करंट की डायरेक्शन में फिंगर्स रखनी है। मैं करना क्या है बच्चों, फिंगर्स को कर्ल करना है, मतलब कि टर्न कर रहा है in the direction of the current, ठीक है। और उस केस में जो राइट हैंड के थंब का डायरेक्शन आएगा वो आपको क्या दे रहा है, मैग्नेटिक फील्ड। तो stretched thumb of the right hand gives the direction of the magnetic field. हमने ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ना सिर्फ बनाई बट इसका magnitude at the centre on the axis, in fact solenoid में तो हमने इस एक्सप्रेशन को यूज करके एक मस्त इंटीग्रेशन भी किया है जिसमें एक जनरल पॉइंट पे भी आप सोलेनॉइड के अंदर बाहर मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने करी हैं, जो बच्चे रेगुलर है वो जानते हैं कि ये बड़ी चिंदी चीज़ है जो हम कर चुके हैं। बट ये मैं यहाँ पे क्यों मेंशन कर रहा हूँ, क्योंकि बच्चों ये एक इसी तरह का मैग्नेटिक फील्ड का डायग्राम बनता है एक बार मैग्नेट में भी। एक बार मैग्नेट में, जिसको अब से बच्चों हम permanent magnet भी कहेंगे, ध्यान देना, एक बार मैग्नेट में जो कि परमानेंटली मैग्नेटाइज्ड है, इस तरह की होगी, नॉर्थ और साउथ उसमें दो पोल्स होंगे। उसमें होगा क्या बच्चों, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस स्टार्ट करेंगी नॉर्थ पे और एंड करेंगी साउथ पे। तो इस रूल के हिसाब से आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनानी है। क्या रूल है, इस तरह से कॉइल में तो अपन right hand thumb rule use करते थे, यहां पे आपको स्टार्ट करवानी है नॉर्थ से, तो हर डायरेक्शन में ये आप स्टार्ट करवाएंगे जी, और एंड करवानी है साउथ पे। एंड करवाना या टर्मिनेट करवाना, जिस तरह से अपन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी नेगेटिव चार्ज पे बोलते थे, यहाँ पे साउथ पे उसको एंड करवाना है। और इस तरह से अपन ने जैसे इलेक्ट्रिक डाइपोल के लिए फील्ड लाइंस बनाई थी lecture 4 of magnetic field में, अपन ने डाइपोल्स की तरह यहाँ पे भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनाई थी। तो यही वो चीज़ है जो अपन ने बना चुके हैं। बट यहाँ पे क्या एक कैच अपन ने डिस्कस किया था बच्चों, अपार्ट फ्रॉम this fact कि नॉर्थ से स्टार्ट होती है, साउथ पे टर्मिनेट होती है। एक और फैक्ट मैंने आपको बताया था कि यस, हमेशा ये क्लोज लूप की फॉर्म में होती है, ये याद है बच्चों। यहाँ पे एंड तो हो रही है, बट ये भी एक फैक्ट है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमेशा क्लोज लूप की फॉर्म में होती है। और उस क्लोज लूप को बनाने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना होगा, साउथ से नॉर्थ की डायरेक्शन में, साउथ से नॉर्थ की डायरेक्शन में, इनफैक्ट मैग्नेट के अंदर में आपको डायरेक्शन उल्टा करना पड़ेगा। Inside the magnet, inside the bar magnet क्या होने वाला है, the magnetic field lines are in opposite direction, in reverse direction, south से नॉर्थ की डायरेक्शन। तो बाहर में तो नॉर्थ से साउथ है, जैसे पॉजिटिव से नेगेटिव चार्ज होता है, अंदर में ऐसा होता है। इस चीज़ का भी ख्याल रखें, क्योंकि इस पर बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ है एक प्रीवियस ईयर में, वो मैंने होमवर्क में दिया है, क्योंकि मैंने फैक्ट आपको अभी जस्ट बता दिया है। I will not obviously ask that question right away, but homework में दिया है मैंने। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखें बच्चों कि मैग्नेट के अंदर में क्या हो रहा है। अगर इसको एक लूप होना है और वो भी क्लोज लूप होना है ना, लूप तो क्लोज्ड ही होता है, तो क्लोज वर्ड मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर ये डायरेक्शन है नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, अंदर में हम देख रहे हैं कि साउथ से नॉर्थ ये डायरेक्शन है। तो जिन बच्चों ने स्पेशली मैग्नेटिक फील्ड का लेक्चर 4, जिसमें अपन ने ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में बहुत सारी डिटेल में बातें करी, नहीं देखा है देखना ज़रूर। Also draw this diagram at one point in your life, ये डायग्राम आज तक नहीं बनाया है तो बना ज़रूर लेना। बट I am assuming कि यस ये सारे डायग्राम्स आपने पहले भी बना रखे हैं। ये कॉइल के केस में जब याद एक करंट इस तरह होता है, करंट की डायरेक्शन को देखते हुए आप अपनी राइट हैंड के फिंगर्स को उस डायरेक्शन में रखेंगे। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बच्चों कैसी आ रही है, तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन एग्जैक्टली वैसी आ रही है जैसी एक बार मैग्नेट में होने वाली है। तो ये जो सिचुएशन है इसके एकदम बराबर है। ये दोनों सिचुएशंस काफ़ी कंपेरेबल हैं इन the sense कि इनकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायग्राम सेम आ रही है। इस साथ में अपन ये बोलते हैं कि ये वाला पॉइंट को अपन नॉर्थ बोलेंगे क्योंकि यहाँ से फील्ड लाइंस जा रही है और यहाँ पे इकट्ठी हो रही है, मतलब ये साउथ बोलेंगे। Yes, the similarity thing also solenoid में भी नॉर्थ और साउथ कैसे होता है ये हमने अभी जस्ट 2 दिन पहले कवर किया है, तो जिन्होंने नहीं देखा है देख लेना। But I think this is very basic what we will be learning in this particular chapter. आज के इस चैप्टर में जो नई बात है वो हम क्या समझने वाले हैं बच्चों, कि सच में क्यों एक मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो होती है, किसी भी ऑब्जेक्ट की मैग्नेटिक प्रॉपर्टी क्यों होती है। एक बार एक यहाँ पे लाइन लिखा है मैंने, उसको पढ़ना आप लोग, इसको प्रोसेस करना, यहाँ से नोट्स भी इनफैक्ट बनाने चालू करना आप लोग, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या लिखा है देखो कि एक permanent magnet के अंदर, permanent magnet मतलब वो परमानेंटली मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज शो करने वाला है। हम बोल रहे हैं कि every atom, every molecule of the substance is a complete magnet in itself. मतलब कि भाई अगर हम किसी भी एक मॉलिक्यूलर लेवल पे या एटॉमिक लेवल पे भी बात करें तो देखना किस तरह से ये जो एक आयन है इसका खुद का एक मैग्नेटिक मोमेंट होगा। मैग्नेटिक मोमेंट क्या चीज़ होता है? किसी भी एक चार्ज पार्टिकल के मोशन की वजह से, मोस्टली वो सर्कुलर मोशन होता है, उसकी वजह से देखना किस डायरेक्शन में करंट बन रहा है। जैसे अपन ने अभी कॉइल के केस में देखा था, इसमें भी पॉजिटिव डायरेक्शन के अलोंग अगर हम करंट लेते हैं तो उसकी वजह से क्या बनता है बच्चों, क्या वर्ड यूज किया मैंने, मैग्नेटिक मोमेंट, एम वेक्टर, इस तरह से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और मैग्नेटिक मोमेंट मतलब यहाँ पे नॉर्थ साउथ इस तरह से फील्ड लाइंस मौजूद होगी, not just in case of positive ions, mostly in case of electrons. Mostly ऐसा होगा बच्चों कि इलेक्ट्रॉन्स जो कि ऑर्बिटल मोशन में होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो कि अपने अलग अलग ऑर्बिट्स में रहते हैं और कैसे रोटेटरी स्पिन होती है उनकी, वो मूव करते हैं और उसकी वजह से भी देख रहे हो आप ये इलेक्ट्रॉन कैसे घूम रहा है, तो इस इलेक्ट्रॉन की वजह से करंट कैसे हुआ बच्चों, इस इलेक्ट्रॉन की वजह से अल्टीमेटली करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में हुआ, ऑपोजिट डायरेक्शन में हुआ, यानी कि same direction as this ion, और उसमें भी आप राइट हैंड की फिंगर्स के अराउंड करंट रखोगे। हम आपको क्या दे रहा है कि मैग्नेटिक मोमेंट है, ये अपने आप में एक कंप्लीट मैग्नेट की तरह बिहेव कर रहा है। This and this my friend is behaving exactly like this coil, और इनका भी एक मैग्नेटिक नेचर होता है, फील्ड लाइंस होती है इनके अराउंड। और यस, इस वजह से बच्चों आपको ये समझना है कि मॉलिक्यूलर लेवल पे, एटॉमिक लेवल पे भी जहाँ पे आयंस हैं, इलेक्ट्रॉन्स हैं, वहाँ पे भी मैग्नेटिक नेचर शो हो रहा है। तो ओवरऑल कुछ बॉडीज में ऐसा होगा कि ये सारे मैग्नेट्स सेम डायरेक्शन में अलाइंड होंगे और टोटल मैग्नेट बन जाएगा। जब कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे भी होंगे, in fact most of the objects में ऐसा होता है कि ये एक अगर इलेक्ट्रॉन है तो इसकी एक ऑपोजिट स्पिन भी है, उस केस में दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट शो करता है कि नहीं, ये भी अपन देखने वाले हैं उससे पहले, लेकिन इलेक्ट्रॉन पे थोड़ा ध्यान देंगे। इलेक्ट्रॉन में बच्चों क्या होता है, अगर ये ऐसी स्पिन रख रहा है तो एक तो ऑपोजिट डायरेक्शन में करंट लेंगे। क्या ये बात सभी ने नोटिस करी कि करंट फिर ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा, इलेक्ट्रॉन के ऑपोजिट में करंट अपन लेते हैं, और अगर करंट की डायरेक्शन में राइट हैंड करेंगे इसका मैग्नेटिक मोमेंट इस तरह से आएगा। But also remember that there was one more term rotation में अपन सीखते थे, एंगुलर मोमेंटम। तो ध्यान देना इस डायग्राम पे, बड़ा इंटरेस्टिंग डायग्राम है। इस डायग्राम में अगर हम बात कर रहे हैं कि ये इलेक्ट्रॉन ऐसे रोटेट कर रहा है, और आपको मुझे बताना, मैं क्वेश्चन पूछने वाला हूँ लाइव चैट में, कमेंट्स में आप लोग इस पॉइंट पे आंसर करेंगे। Just think about this electron moving around a nucleus, है ना, जिस तरह से 1s में 2s में, है ना, ऐसे घूमता रहता है। तो ये इस तरह का एक इलेक्ट्रॉन है जो कि कैसे घूम रहा है आपको समझ में आ रहा है। ये वाला हिस्सा आपके पास है, करीब है, और ये वाला डॉटेड वाला दूर है। तो जो करीब है ना उसको मैं बोल्ड बना रहा हूँ, समझ में आ रही, और ये आपका दूर है। इस सेंस में अगर इलेक्ट्रॉन घूम रहा है तो मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन क्या है ये पूछ रहा हूँ। मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन क्या है वो आप कैसे निकालेंगे? पहली बात तो इलेक्ट्रॉन जिस डायरेक्शन में जा रहा है करंट उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में जाएगा। करंट अगर ऐसे है, करंट अगर ऐसे है, करंट अगर इस सेंस में है जिसमें राइट हैंड की फिंगर्स देखो मेरी कैसे जा रही है, थंब की डायरेक्शन, ये थंब की डायरेक्शन आपको क्या दे रही है, मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन। समझ में आ रहा है? मैग्नेटिक मोमेंट ऐसे निकाला जाता है। मैग्नेटिक मोमेंट को हम कैपिटल एम या स्मॉल एम से भी रिप्रेजेंट करते हैं, कई बार कुछ बुक्स में म्यू से भी रिप्रेजेंट करेंगे, हैंस म्यू। बट यहाँ पे देखना एक और चीज कि कैसे इसका एक एंगुलर मोमेंटम भी है, इसका MVR, क्योंकि इसका मास इस डायरेक्शन में वेलोसिटी रख रहा है, एक एंगुलर मोमेंटम L भी है, और L vector के ऑपोजिट डायरेक्शन में एग्जैक्टली मैग्नेटिक मोमेंट होता है फॉर एन इलेक्ट्रॉन। यहाँ पे एक अच्छे लेवल की चीज़ बताता हूँ कि हमने ये भी सीखा है कि m by L ratio जो होता है Q by 2m होता है, ठीक है। M by L ratio इस केस में क्या होगा, Q by 2m।
M by L magnitude wise है ना, क्योंकि वेक्टर्स को डिवाइड नहीं कर सकते। Q by 2m लिखेंगे और Q की वैल्यू नेगेटिव है, उस केस में इन दोनों की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, opposite, because charge on the electron is negative. Anyway, ये डायरेक्शन पे मैंने चर्चा इसलिए करी क्योंकि मैं आपको यहाँ पे पहला क्वेश्चन आज का करवाने वाला हूँ, जो कि आप देखेंगे कि एक बहुत ही फेमस फॉर्मेट है, जो कि बार बार कंपटीशन में, बोर्ड एग्जाम में, कहीं पे भी मतलब इस क्वेश्चन को तो डाल दो, ये मतलब क्या बोलते हैं ना वो एवरग्रीन क्वेश्चन है, हमेशा चलने वाला क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन को समझते हैं बच्चों कैसे। Magnetic moment of an electron पूछा है आपको, which is orbiting in a circle of radius r with a speed v। हमने same question with omega angular speed भी किया हुआ है। यस, इस क्वेश्चन का आप आंसर जल्दी से करेंगे और डायरेक्शन भी बताएंगे मुझे, है ना। देखना इस वाले डायग्राम के हिसाब से अगर ये एक इलेक्ट्रॉन बाबा हैं, क्योंकि ऐसे घूम रहे हैं, किस तरह से घूम रहे हैं आपको दिख रहा है, इस केस में इसका मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन भी बताएंगे। और मोर इंपॉर्टेंटली आपको क्वेश्चन में पूछा है कि मैग्नेटिक मोमेंट का मैग्नीट्यूड क्या होगा, डायरेक्शन आप डायग्राम को देख के बताएंगे। मेरे से पहले ख़त्म करना है इस क्वेश्चन को, अगले 10 सेकंड में मैं आंसर कर दूंगा। आपको m की वैल्यू करंट इनटू एरिया पता होगी, जिनको नहीं पता है लिखें। करंट की वैल्यू जब इलेक्ट्रॉन इस पर्टिकुलर पॉइंट को एक टाइम पीरियड में एक सर्कुलर मोशन में एक बार कट कर रहा है, E divided by T उसका करस्पॉन्डिंग करंट हो गया, एरिया की वैल्यू पाई are square हो गई। और इन चीज़ों को जब आप v की टर्म्स में लिखेंगे, क्योंकि क्वेश्चन में आपको r और v दिया है, तो time period of one circular motion is 2 pi r by v, और उसमें आपने पाई वाई और बाकी चीज़ों को कैंसिल करके ए आंसर अगर लिख दिया है तो सही कर रहे हैं, लाइफ में सही जा रहे हैं। अगर कोई यहाँ पे नए बच्चे हैं उनको मैं ये बताना चाहता हूँ कि this must be the minimum speed, minimum speed not maximum, जिसके बेसिस पे आप लोग अपने JEE एग्जाम नहीं, CT exam, double E state specific exams, जो भी एग्जाम्स में आप लोग परफॉर्म करते हैं, और क्योंकि अभी आपका I think board में भी ऑब्जेक्टिव्स वगैरह आने लग गए हैं तो आपको करना ज़रूरी है। डायरेक्शन की बात है कि करंट किस डायरेक्शन में होगा। अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे जा रहा है तो जो करंट ऑपोजिट में होगा। करंट का डायरेक्शन आप इस केस में इनफैक्ट साइड में एक डायग्राम अपनी भी नोटबुक में बना लें, करंट कैसे ऐसे है और करंट अगर ऐसे है तो ये मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन म्यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं। और बच्चों angular momentum MVR, M R cross V, ये चीज़ें पढ़ी है ना, वो इस डायरेक्शन में होगा। हालांकि एंगुलर मोमेंटम नहीं पूछ रहे हैं हम यहाँ पे, आपको magnetic moment downwards, very good, आपने सही लिख दिया। तो बच्चों बात समझ में आई, इस तरह के क्वेश्चन क्या हमने पहले भी किए, क्या हमने इस तरह का एक क्वेश्चन ओमेगा में भी किया था, अगेन इस तरह के एक होमवर्क क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ एंड में, उस पर बाद में आ जाएंगे। परमानेंट मैग्नेटिज्म पे आते हैं। परमानेंटली कोई ऑब्जेक्ट, ये क्लियर हुआ ना सबको, ठीक है ना। इसमें मैं ये बोल रहा हूँ कि आपको अगर किसी पॉइंट पे ऐसा लगे कि हाँ यार लेक्चर में तो समझ में आ रहा है बट सवाल नहीं हो रहे सर मुझसे, तो आप Unacademy JEE पे रेगुलर नहीं है। सिंपल सी बात होती है बच्चा कि बीच बीच में जब जो कंसेप्ट जस्ट सीखा है उसके क्वेश्चंस भी कर लेंगे। कई बार क्या होता है बच्चे कंसेप्ट आज सीख रहे हैं, क्वेश्चन 6 महीने बाद कर रहे हैं, उसमें इतना बड़ा मिसमैच हो जाएगा कि जो लेक्चर आपने सीखा है वो भी आपको लगेगा यार फालतू में ही देखा, मेरे को तो अभी कुछ क्वेश्चन ही नहीं हो रहे। आप अपने इस चैनल पे जिस तरह से ट्रेनिंग होती है, कोचिंग होती है बच्चों, एक कोचिंग प्रोसेस होता है, it's not just tuition. Tuition हम करते थे 9th 10th 11th 12th में, अभी JEE के लिए क्या किया जाता है, कोचिंग। कोचिंग का मतलब ये होता है कि भाई डटना है, क्वेश्चन दिया है करना ही है, और जब तक नहीं हो रहा है लगे रहना है। एनीवे उस पर मैं आऊँगा बाद में कभी। आ जाते हैं बच्चों कैसे परमानेंट मैग्नेटिज्म शो करते हैं कुछ मटेरियल, कुछ ऑब्जेक्ट। तो हमने ये समझा कि यार हर एक इलेक्ट्रॉन अपने आप में एक मैग्नेट है बच्चों। Every electron in itself is a complete magnet. ऐसा भी नहीं कि आधा मैग्नेट है, 3/4 मैग्नेट है, पूरा का पूरा मैग्नेट है भाई। एक इलेक्ट्रॉन में एक स्पिन होती है, चाहे वो ऐसे घूम रहा है, यहाँ देखना, चाहे वो ऐसे घूम रहा है, चाहे वो अपनी रोटेशनल एक्सिस के अबाउट घूम रहा है, है ना। अपनी एक्सिस के अबाउट एक इलेक्ट्रॉन जब घूमता है, जैसे प्लैनेट्स घूमते हैं, तब भी एक मैग्नेटिक मोमेंट बनता है उसका। तो देखना कैसे मैग्नेटिक मोमेंट बनता है इलेक्ट्रॉन का जब अपनी ही एक्सिस के अबाउट रोटेशन होता है ना, जैसे अर्थ का अपनी एक्सिस के अबाउट 24 घंटे में होता है, वैसे उसकी वजह से भी मैग्नेटिक स्पिन नंबर बनता है, प्लस हाफ माइनस हाफ, आपने सीखा होगा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। तो बच्चों वही चीज़ें यहाँ पे देखना है। इस इलेक्ट्रॉन का भी अगर हम देखें कि स्पिनिंग ऐसी हो रही है, स्पिनिंग कैसी हो रही है, डायरेक्शन समझ में आ रहा है अपने को पता है कि इसका जो करंट बनेगा वो उल्टा बनेगा। करंट के अलॉन्ग राइट हैंड की फिंगर्स थंब कैसे आ रही है, ये पॉइंट क्या हो गया अपना, नॉर्थ हो गया, ये हो गया साउथ हो गया। फिर से देखो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन पूरा फोकस करना चाहिए यहाँ पे कि जब ये इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहा है, इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहा है तो करंट ऐसे होगा, तो करंट ऐसे तो यार राइट हैंड को यूज करना, राइट हैंड के फिंगर्स को करंट के अलॉन्ग। हम आपको क्या बता रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड का फवारा ऐसे जा रहा है, और उसी की वजह से हम बोलते हैं कि यस इसका जो नेचर है एक मैग्नेट के नेचर जैसा है। तो बच्चों मैग्नेट का नेचर एक्चुअली इसके जैसा होता है, उल्टा होता है, because every electron, और इलेक्ट्रॉन तो सब जगह है, इलेक्ट्रॉन तो छोटे छोटे एटम्स मॉलिक्यूल्स में भर भर के है। जब बच्चों इलेक्ट्रॉनिक लेवल पे एक रोटेशन की वजह से मैग्नेटिक मोमेंट आ जाता है, तो do you agree, and आपने नाम भी सुने होंगे spin number plus half minus half, तो ये उसी वजह से आते हैं। तो yes if you agree now that magnetic moment होता है इलेक्ट्रॉन्स में, आयंस में, एटम्स में, मॉलिक्यूल्स में। तो अब हम बात करते हैं कि क्यों ऐसा नहीं होता कई बार कि अपने को सारी की सारी ऑब्जेक्ट्स में मैग्नेटिक फिनोमिनन दिखे ना। यहाँ पे कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि भाई हमने वैक्सीन लगवा लिया और अब हम मैग्नेट बन गए सर, हम देखो ये चम्मच ये चक्कू चिपका रखे। तो बच्चों वो तो पसीने से, शायद इतनी गर्मी है कि पसीने से चिपक गया होगा, बट यार मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज यूजुअली बहुत ही कम ऑब्जेक्ट्स में होती है। कैसे होती है वैसे मैमल्स मोस्टली मैग्नेटिक होते हैं ना। मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज अपने में जो एनिमल्स हैं, जो मैमल्स होते हैं, उनमें क्या होती है, डायमैग्नेटिक होती है। We actually repel magnetic field, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको करके भी बताऊंगा लेक्चर 3 में, एक एक्सपेरिमेंट भी हम करेंगे कि कैसे सारे मैमल्स एक्चुअली मैग्नेटिक फील्ड को रिपेल करते हैं, क्योंकि अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड ऑलरेडी है जब से अपन इवोल्यूशन कर रहे हैं, और हमारी एक प्रॉपर्टी होती है कि हम उस मैग्नेटिक फील्ड को हटाते हैं, अट्रैक्ट नहीं करते रहते। Anyway, let's come to how every atom और molecule of a substance is a complete magnet. We saw individual electrons, हमने देखा ये छोटू छोटू सारे इलेक्ट्रॉन्स अगर एक डायरेक्शन में हो गए, बात यह है ना कि एक इलेक्ट्रॉन तो मैग्नेट है, बट ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स अगर एक डायरेक्शन में अलाइन हो गए, अलाइन हुए, तब जाके आपका एक नेट मैग्नेटिक मोमेंट बनेगा। वरना बात वही हो गई कि प्लस हाफ और माइनस हाफ दोनों को जब ऐड करोगे तो कैंसिल आउट हो जाएगा। तो बच्चों yes, this is what the reason is that we don't see everything around us having magnetic property. क्योंकि होता क्या है, कुछ सेगमेंट का ऐसे मैग्नेटिक मोमेंट है, कुछ सेगमेंट का ऐसे है, इनका ऐसे है, इनका ऐसे है, इनका ऐसे है। तो रैंडमाइजेशन की वजह से क्या हो जाता है, net magnetic moment most of the substances objects जो अपने आसपास है उनका जीरो हो जाता है। बात समझ में आ रही है? हम क्या बोलेंगे इसको प्रॉपरली देखो, एक एक स्टेटमेंट्स हैं, आप भी अगर अपने नोटबुक में लिखो तो ये आपके बेस्ट शॉर्ट नोट्स हो जाएंगे। ऑब्जेक्ट्स परमानेंट मैग्नेटिज्म में भी शो क्यों नहीं करती है, क्योंकि in any substance these molecular magnets, these small magnets are randomly oriented. Randomly oriented word लिख के आओगे ना अपने बोर्ड एग्जाम के आंसर में, भैया आधा नंबर ज्यादा मिलेगा पक्का, क्योंकि रैंडम ओरिएंटेशन होती है। एक और वर्ड ऐड कर लेना, थर्मल एजिटेशन होती है जी। थर्मल एजिटेशन क्या होती है कि गर्मी की वजह से जो सुगबुगाहट होती है अंदर में, कोई भी चीज़ ना एक ही डायरेक्शन में नहीं अलाइंड होती है। मेरे को पता है कि टेम्परेचर जो भी होता है 0 केल्विन के अलावा ऊपर के सारे टेम्परेचर 0, सेल्सियस नहीं बोला केल्विन बोला, कान पूरे खुले रख। तो उस केस में क्या होता है कि इनमें एक थर्मल एजिटेशन भी होती है, थर्मोडायनेमिक्स में अपन ने सीखा है, उसकी वजह से भी नेट मैग्नेटिक मोमेंट नहीं बनता है। उस केस में अपन क्या बोलते हैं कि नेट मैग्नेटिक मोमेंट 0 हो जाता है, एम वेक्टर नेट 0 हो जाता है। After all it is a vector quantity, तो direction will be very important. Is that clear? भेजे में थोड़ा सा कहीं पे क्लियर हो, थोड़ा सा, है ना। और किस केस में देखो, किस केस में ये नेट मैग्नेटिक मोमेंट नहीं बनाता, यहाँ पे एक और डायग्राम से समझो बच्चों। नेट मैग्नेटिक मोमेंट तब नहीं बनेगा जब ये सारी नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ ये छोटी छोटी मैग्नेट्स, ये छोटी मैग्नेट्स कहाँ से आई, सभी को क्लियर हुआ? ये छोटी छोटी मैग्नेट्स अभी अपनी रैंडमली ओरिएंटेड है, और ये आई कहाँ से जी, ये आई है इलेक्ट्रॉन, आयंस, उनकी स्पिन की वजह से, उनके रोटेशनल मोशन की वजह से। तो आप एक रीजन में देखोगे, आप बोल पाओगे कि yes, net magnetic moment in any small region of any substance will be zero, and if that is zero then the substance is called a demagnetized substance. Demagnetized word कब यूज करेंगे हम? जब उसमें कोई मैग्नेटिक मोमेंट नेट नहीं बन रहा है। क्यों नहीं बन रहा है? रैंडम ओरिएंटेशन है, रैंडमली ओरिएंटेड है, कहीं पे भी देख रहे हैं। जैसे कि एक क्लासरूम में जब टीचर नहीं मौजूद है तो बच्चे हर तरफ देख रहे हैं, कहीं पे भी जा रहे हैं, वैसी सिचुएशन। जैसे ही क्लास में प्रिंसिपल एंटर करते हैं, टीचर नहीं प्रिंसिपल श्रीमान एंटर करते हैं, ये सब एक साथ देखो कैसे लाइन में बैठ जाते हैं, और उस केस में हम बोलते हैं कि ये एक मैग्नेटाइज्ड ऑब्जेक्ट हो जाता है, because this ultimately now has a magnetic field ना, एक मैग्नेटिक मोमेंट है इसका। इनफैक्ट तो देखना यहाँ पे एक छोटे मैग्नेट का मैग्नेटिक मोमेंट ऐसे आ रहा है, और इन छोटे मैग्नेट्स का हालांकि मैग्नेटिक मोमेंट तो बहुत छोटा हुआ, लेकिन ओवरऑल एक मैग्नेटिक मोमेंट बन गया इस पूरी सिचुएशन में, जो कि इस डायरेक्शन में आ रहा है। इस डायरेक्शन में आने का क्या मतलब है कि ये एंड जो है आपका नॉर्थ की तरह बिहेव कर रहा है, ये एंड आपका साउथ की तरह बिहेव कर रहा है बच्चों। यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड्स ओरिजिनेट होकर यहाँ पे एंटर करेंगी, तो yes this will be a case where the net magnetic moment will be non zero ना, जीरो नहीं बोलेंगे अपन, बोलेंगे ये रादर एक नॉन जीरो है। तो देखना यहाँ पे मैं क्या लिखा है कि ऑन मैग्नेटाइजेशन, ये प्रोसेस ऑफ मेकिंग मैग्नेट्स कहते हैं इसको। मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस होता है जिसमें आप भी एक्सपेरिमेंटली स्टील को, है ना, आयरन को, निकल को, कोबाल्ट को एक डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लगा के मैग्नेट में कन्वर्ट कर सकते हो, तो वो आपकी हो जाती नेचुरल नहीं बट आर्टिफिशियल मैग्नेट्स। उस पर भी अगेन बात करेंगे लेक्चर 3 में ज़्यादा डिटेल में कैसे होता है असल में। बट यस, मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस के बाद मॉलिक्यूलर मैग्नेट्स रीअलाइंड कर जाती है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, in a specific direction, that is leading to a net magnetic moment, that is leading to a net magnetic moment being non zero. बात समझ में आ रही? अच्छा, आपने ये भी सुना होगा कि अगर एक permanent magnet को लिया, उसको बढ़िया हथौड़े से पीटा, ऐसे पीटा जैसे मम्मी ने संडे को तेरे को पीटा, एक मैग्नेट को लेके बढ़िया हथौड़े से, रॉक से, या उसको गर्म कर दिया, तब उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज लूज हो जाती है। ये अगर आपने सीखा है, सुना है, तो अब उसका रीज़न बताइए। थोड़ा सा कॉमन सेंस से रीज़न होता है, सोच के बताइएगा कि कैसे on heating, on hammering the magnets, the magnetic substance का मैग्नेटिज्म रिड्यूस हो जाता है, मैग्नेटिक मोमेंट जीरो हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता होगा, सोचो अभी इसी पॉइंट पे। तो ऑब्वियस सी बात है ना कि जब आपने हथौड़े से पीटा, गर्म कर दिया, फिर से ये जो मैग्नेटिक मोमेंट्स थे वो रैंडमली ओरिएंटेड हो गए, डिसओरिएंटेड हो गए, रैंडम डायरेक्शंस में आ गए। अभी इनको इतना मेहनत करके सीधा किया था, अभी आपने हैमरिंग और हीट से रैंडमाइज कर दिया तो फिर से सिचुएशन कैसी हो जाएगी, ऐसी हो जाएगी। हालांकि जब मम्मी पापा पीटते हैं तब तो आप सीधे हो जाते हैं, यहाँ उल्टा हो रहा है, मैग्नेट के साथ उल्टा हो रहा है, वो रैंडमली ओरिएंटेड हो जाता है। एनीवे, बहुत चीज़ें बहुत ही है ना, बहुत ही ज़्यादा ऑब्वियस भी हैं। आप अगर बेसिक चीज़ें समझते हैं तो बहुत चीज़ें ऑब्वियस भी हैं। अब आते हैं मेन काम की बात पे, जिस पे देखो और टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं बच्चों। मेन काम की बात क्या है, ये जो एक बार मैग्नेट है, ये जो एक permanent magnet है, अब हमें जब पता है कि ये यस नेट मैग्नेटिक फील्ड क्यों शो कर रही है, मैग्नेटिक मोमेंट है इसमें, तो मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू क्या है हम देखते हैं। अब हेडिंग बनाना बार मैग्नेट, बार मैग्नेट में मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है, पोल स्ट्रेंथ क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ, आप भी लिखेंगे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बार मैग्नेट एक हेडिंग बनाना, और बार मैग्नेट क्या चीज़ है देखना। Bar magnet consists of two equal and opposite magnetic poles. यहाँ पे मैग्नेटिक पोल्स एक नया टर्म मैं एम स्मॉल से इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। एक बार मैग्नेट में आपको नॉर्थ साउथ तो समझ में आया था, ठीक है। अब ऐसा मानिए कि वो नॉर्थ की जगह पे आपको प्लस एम, साउथ की जगह पे एक माइनस एम दिया हुआ है। और ये प्लस एम और माइनस एम क्या चीजें हैं? Exactly like your positive and negative charges, exactly like plus Q and minus Q, दो कंसेप्चुअल चीजें हैं जिसको अपन बोलते हैं पोल की स्ट्रेंथ, है ना। नॉर्थ पोल की स्ट्रेंथ, साउथ पोल की स्ट्रेंथ, पोल स्ट्रेंथ एम से डिनोट कर रहे हैं। What is this? The strength of the magnetic poles to attract magnetic materials towards itself, है ना। ये एक बहुत वेग सी डेफिनेशन है, बट आप यहाँ पे समझने की कोशिश करना, क्योंकि असल में मैग्नेटिक मोनोपोल्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं। उसका रीजनिंग अपन अगेन इसी लेक्चर में एंड में डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पे थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करना कि अगर हमने साउथ में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एंटर होती हुई देख ली है, नॉर्थ से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलते हुए देख ली है, तो ये सिचुएशन क्या हो गई, बहुत सिमिलर हो गई एक इलेक्ट्रिक डायपोल की तरह। और इलेक्ट्रिक डायपोल में जैसा होता था बच्चों plus Q and minus Q, यहाँ पे भी आप सिमिलर कंसेप्ट बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि चीज़ें आसान हो। और plus Q minus Q separated होते थे, वहां पे अपन ने 2a लिया था, याद करो, यहाँ ले रहे हैं 2l। तो ये 2l, ये डायग्राम भी आपको बनाना है। ये 2l जो है it will be a small distance, not a large distance. Usually बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं होता है मोनोपोल्स के बीच में। तो ये जो पोल स्ट्रेंथ है, ये क्या कंसेप्ट हो गया, यहाँ देखो, जैसे आपके पास एक पोल M यहाँ पे है, M1 बोल दो, एक और पोल M2 यहाँ पे है, हालांकि इंडिविजुअली एग्जिस्ट नहीं करते, बट आइडिया के तौर पर इसको भी Q1 Q2 की तरह अज्यूम करो। बीच में अगर इनके बीच में R distance है तो हम क्या बोल पाएंगे बेटा, इनके बीच में जो फोर्स है ना वो M1 M2 के प्रोपोर्शनल है।
इनके बीच में जो फोर्स है वो इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो करता है। और ये फोर्स क्या है, ये मैग्नेटिक फोर्स है। इन दोनों के बीच का एक मैग्नेटिक फोर्स है जो कि पोल स्ट्रेंथ पे डिपेंड करता है। तो strength of the magnetic pole जितनी ज्यादा होगी, अट्रैक्शन उतना ही ज्यादा होगा। बात समझ रहे हो? ओके। और कैसे ये देखना है यहाँ पे, जो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी इस केस में, जैसे कि कूलम्ब्स लॉ में 1/4 पाई एप्सिलॉन not होता था, यहाँ पे mu naught by 4 pi m1 m2 by r square हो जाएगा। ऑल राइट, ये एक चीज और है जो कभी आप एक्चुअली लगाएंगे नहीं बट बोल सकते हैं, because this is not actually true, this my friend is not actually true, but because you have seen the behaviour of charges, कैसे वो बिहेव करते हैं, आपने यहाँ पे एक मैग्नेटिक मोनोपोल का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया है और -m plus m के बीच में 2L distance है। तो यहाँ पे आप एक मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट भी डिफाइन कर रहे हैं, ध्यान देना मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट की वैल्यू क्या m into 2L हो जाएगी क्या, क्योंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है बच्चा, इसका आप डायरेक्शन भी असाइन करते थे ना, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट। अच्छा, किसी ने अगर नहीं देखा है, किसी का अगर डायपोल साफ है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तुम्हारे सारे ऐसे, क्योंकि तुम नालायक हो मुझे पता है, ठीक है, I know कि भैया जब लेक्चर चल रहे थे तब तफरी मार रहे थे, तब लॉकडाउन नहीं था, किसी को कुछ रीज़न था। इन सब के वन शॉट रिविजन्स बनाए हुए हैं। वन शॉट रिविजन्स कहाँ पड़े हैं? tinyurl.com/jayant161, उस लिंक को मेमोराइज करो because ये आपकी लाइफ को चेंज करेगा। tinyurl.com/jayant161 without spaces, URL box में डालेंगे। तुम लोग तो इंजीनियर बनोगे ना, बायो वाला के लिए इतना एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं, तुम तो इंजीनियर हो, खोल ही लोगे वेबसाइट को, तो उस पर जाके देखना, एक डायपोल का वन शॉट रिवीजन पड़ा एक घंटे में, बहुत अच्छे क्वेश्चंस के साथ, पूरा थ्योरी है उसका। और डायपोल में जैसे होता था वैसी चीज़ है ये मैग्नेटिक मोमेंट। यहाँ पे मैग्नेटिक मोमेंट बोल रहे हैं, वहाँ पे इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट बोलते थे। The direction of this magnetic moment my friend, pole strength की जो डायरेक्शन है वो आपकी यहाँ से यहाँ तक होती है, तो मैं डायरेक्शन पे आ रहा हूँ। बट मोटा मोटा आप समझिए बच्चों कि हमने क्या किया अभी इस पेज पे। हमने बोला कि जो नॉर्थ पोल है वो प्लस एम है, साउथ पोल है माइनस एम है। जिस तरह से आपका प्लस क्यू माइनस क्यू होता था, 2L से सेपरेटेड है। यहाँ पे मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट अपन ने डिफाइन किया है। और पोल स्ट्रेंथ एक ऐसा कंसेप्ट है जो कि चार्ज की तरह ही एक दूसरे को अट्रैक्ट, और ऑपोजिट चार्जेस होंगे तो अट्रैक्ट, सेम चार्जेस होंगे तो रिपेल, वैसा होगा। ऑलराइट, ये बात आपको थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही है, राइट। तो थोड़ा और समझते हैं इसमें, थोड़ी सी गहराई में और जाते हैं बेटा कि यहाँ जो हमने मोनोपोल्स बनाए हैं plus M I plus M minus M, these are not exactly at the ends, हमेशा एकदम एंड पे या एंड पे भी नहीं होते हैं, बीच में इनफैक्ट कहीं होते हैं। इमेजिन करो कि ये माइनस एम यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड है, ये प्लस एम यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड है, इनके बीच की जो डिस्टेंस होगी ना वो एक्चुअली ज्योमेट्रिकल लेंथ से कम होगी। तो इस LE को बोलते हैं हम इफेक्टिव लेंथ, जबकि एंड टू एंड जो डिस्टेंस हो सकता है वो आपका ज्योमेट्रिकल लेंथ हो, जो कि ज़्यादा हो सकता है। तो क्या मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे, the shortest distance between two poles, the shortest distance between the two poles plus M minus M, तो हमने इफेक्टिव लेंथ LE बोल दिया है, ठीक है। इस केस में आपकी मोनोपोल स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो जाएगी, M into LE। 2LE नहीं कर रहे हैं अपन, यहाँ से यहाँ तक LE बोल रहे हैं सपोज, तो हम क्या बोल देंगे बेटा, this thing, समझ में आ रहा है? Okay, and obviously geometrical length से ये कम होगा, ज्योमेट्रिकल लेंथ एक्चुअल डिस्टेंस है और मोनोपोल की जो लोकेशन है वो क्योंकि एग्जैक्टली एंड पे नहीं होती है, एग्जैक्टली एंड पे नहीं होती है, बीच में कहीं पे होती है, तो वो इफेक्टिव लेंथ भी आप बता सकते हैं। तो ज्योमेट्रिकल लेंथ को अगर अपन 2 स्मॉल एल लेके चलें तो उस केस में इसको आप 2 स्मॉल एल भी लिख सकते हो। Effective length usually 0.8 times the geometrical length होती है। ये वैसे तो कभी क्वेश्चन में आएगा नहीं, बट जस्ट इन केस कभी आ जाता है तो इसको भी लिख लेना। आपकी जो इफेक्टिव लेंथ है उसकी चर्चा चल रही है क्वेश्चन में, तो वो ज्योमेट्रिकल लेंथ दिया होगा 10 सेंटीमीटर्स, इफेक्टिव लेंथ को फिर आपको लेना है 8 सेंटीमीटर्स। हालांकि ऐसा कोई स्टैंडर्ड चीज़ नहीं है, just explaining just in case. जैसे कि आपको याद होगा एक और कंसेप्ट अपन वेव्स में पढ़ते थे ना, ऑक्टेव्स जो अलग अलग कवर करते थे, उसमें भी आपका एक effective length of the organ pipe होता है। एक्चुअल लेंथ ज़्यादा होता है बट उसका जो नोड बनता है वो थोड़ा सा ऊपर वाले पॉइंट पे बनता है, तो वह इफेक्टिव लेंथ वो एंड करेक्शन के साथ लेते थे। हालांकि ये सारी बातें ऊपर से जा रही है I know, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों ने क्लास 11th के एंड में पाप किए हैं, पाप है ना, जिसमें आपने ये सारी चीज़ें नहीं पढ़ी थी, I know that, but उसका भी वन शॉट पढ़ा है। एनीवे आगे आ जाए तो यस, ये आपका मैग्नेटिक मोमेंट हो गया। ये फॉर्मूला नहीं लिखा, लिख लो अभी। तो मैग्नेटिक मोमेंट की बात क्या कर रहे हैं अपन यार, यहाँ पे जो भी जहाँ पे भी ये मोनोपोल एग्जिस्ट कर रहा है, ये मोनोपोल यहाँ पे अंदर में कहीं एग्जिस्ट कर रहा है, इन दोनों के बीच में effective length LE equal to 2L है। इमेजिन करो LE की वैल्यू 2 स्मॉल एल है, उस केस में मैग्नेटिक मोमेंट को m into 2 small l vector sign में लिखेंगे। वेक्टर साइन में लिख रहे हैं मतलब इसका डायरेक्शन भी होगा अपार्ट फ्रॉम मैग्नीट्यूड। डायरेक्शन क्या होगा तो बच्चों याद करो कैसे हमने इलेक्ट्रिक डायपोल में भी नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज डायरेक्शन बोला था। यहाँ पे भी it's very important that you know that the vector quantity has direction from south to north, south से नॉर्थ की डायरेक्शन में। ये एम दिख रहा है आपको किस डायरेक्शन में, साउथ से north. This is similar to, this is exactly like या similar to electric dipole.
Electric dipole moment P की वैल्यू -Q to +Q हुआ करती थी, ठीक है। जो बच्चे केमिस्ट्री पढ़ते हैं उसमें उल्टा होता है, प्लस क्यू के से माइनस क्यू, बट हम जब फिजिक्स में बात करते हैं तो माइनस क्यू से प्लस क्यू होती है। And the product of the pole strength M है ना, and the effective length gives you the magnetic moment. M is the pole strength ना, वो कट गया वहाँ पे, but M is the pole strength. Cut क्यों गया बच्चे शेयर नहीं करते, बजट नहीं है, चलो ठीक है। ऐसा ही यूनिट क्या होगी मैग्नेटिक मोमेंट की। मैग्नेटिक मोमेंट जैसा अपन एक लूप में देखते थे, मैग्नेटिक मोमेंट को करंट इनटू एरिया से बच्चों डिफाइन करते थे। ये चीज़ हमने ऑलरेडी करी हुई है, याद करो। मैग्नेटिक मोमेंट जब मैग्नेटिक फोर्स वाली सीरीज करी थी, मैग्नेटिक फोर्स के लेक्चर 5 में magnetic moment current into area या एन टर्न से, तो N into current into area अपन ने डिफाइन किया था। तो the units are ampere into metre square. You can also give this unit according to torque वाला एक्सप्रेशन। न्यूटन मीटर टॉर्क होता है, torque by torque equal to M B होता है ना, एम क्रॉस बी, तो वो चीज़ भी आने वाली, बट इसके यूनिट्स और डायमेंशंस ध्यान में रखो। ऑलरेडी निकाल चुके हैं डायमेंशंस इसके। करंट का ए होता है, एरिया का एल स्क्वायर होता है, तो ए एल स्क्वायर इसके डायमेंशन। चलिए ये फॉर्मूला लिखना मेन है और डायरेक्शन लिखना मेन है। फॉर्मूला लिखा, डायरेक्शन लिखा, थोड़ा बहुत समझ में आया लाइफ में, थोड़ा बहुत समझ में आया तो क्वेश्चन नंबर 2 आज का आप करेंगे और मुझे आंसर बताएंगे। एक बार खुद ही पढ़े समझे, इसको आंसर करें, ठीक है। या ऑलरेडी, अरे भाई एम क्या है, पूरी रामायण हो गई, राम कौन है बच्चा पूछ रहा है, तो थोड़ा सा ध्यान दे बेटा। I hope आपने जो 40 मिनट मैंने ऑलरेडी बकवास करी है उसको थोड़ा सुना। मोनोपोल स्ट्रेंथ, चार्ज की तरह कंसेप्ट माना, असल में एग्जिस्ट करता है क्या नहीं करता है, एंड में बात करेंगे पूरा। अभी पर्दाफाश होने दो, क्लाइमैक्स तक पहुंचने दो पिक्चर को, <laughs> थोड़ा साथ में एफर्ट लगाओ, सुनो, सोचो। और कंटेंट ऐसा बनाया बेटा, क्वेश्चंस ऐसे बनाए हैं, डिलीवरी ऐसी है, यस क्या बच्चों को डाउट आ सकता है वो भी थोड़ा बहुत मुझे आइडिया है, हालांकि मैं बात बीच बीच में देख लेता हूँ आपकी चैट, सो that आप लोग के भी कमेंट्स में ले सको। Anyway, this iron rod of length L and magnetic moment M must look like how exactly. इसकी शक्ल बनाएंगे अपन कि ये एक आयरन रॉड जिसकी लेंथ L है और इसका भी अगर एक प्लस एम माइनस एम हम माने है ना, नॉर्थ जहाँ पे था वहाँ पे प्लस एम, साउथ जहाँ पे वहाँ पे माइनस एम, तो हम बोल पाएंगे कि इसका magnetic moment M into L रहा जी, ठीक है। बट इसके साथ आपने क्या किया, इसको आपने एक सेमी सर्कल में कन्वर्ट कर दिया, इसी को आपने एक सेमी सर्कल में कन्वर्ट कर दिया। मोमेंट ऑफ ट्रूथ आंसर लिख दो, जिसका भी आंसर अभी तक नहीं आया फिर भी लिख दो बेटा, क्योंकि this is how soon आपको करने की ज़रूरत है।
अगर आप थोड़ा भी मतलब यहाँ पे देखना नॉर्थ तो यहीं रहेगा, साउथ तो यहीं रहेगा। तो आपने देखी ना एक हॉर्स शू मैग्नेट देखी होगी जो शुरू शुरू में मैंने बताई, इस तरह की सेमी सर्कुलर शेप मैग्नेट होती है, वो हॉर्स शू की शेप की होती है, उसको हॉर्स शू मैग्नेट भी बोलते हैं। आपके प्लस एम माइनस एम तो उतने ही है, ठीक है, लेकिन अभी उनके बीच में सेपरेशन क्या हो गई है, 2r, semi circular मतलब डायामीटर 2r हो गया है। तो नया मैग्नेटिक मोमेंट m dash की वैल्यू क्या आप m into 2r लिखेंगे, लेकिन क्या r और l में कोई रिश्ता है, और ये रिश्ता क्या कहलाता है, क्या बोलेंगे इसको बेटा? 2 पाई आर की वैल्यू l है, अगर आप देखेंगे डायग्राम में 2 पाई आर की वैल्यू l है, तो उस केस में 2r की वैल्यू आप l by pi लिख देंगे। जिन बच्चों का ऑप्शन बी आंसर आया है ना, क्योंकि 2r की value l by pi, 2r की वैल्यू l by pi, ठीक है, उस केस में I think आपका जो आंसर आ जाएगा वो m l by pi, मतलब कि कैपिटल एम बाय पाई, तो बी नहीं सी। अरे वाह, इसमें कैच रहा, बी नहीं सी, बच्चों सी बोलो, सी फॉर कैलकटा, बी नहीं, क्योंकि देखना एम इंटू एल, ठीक है, उसके बाद आपने क्या किया सेम एम, लेकिन दोनों के बीच में जो गैप आ गया वो 2r आ गया, और 2r और 2 पाई आर में क्या रिलेशन है, तो 2 pi r is L by pi, ठीक है, और इस पूरी चीज़ को मैंने एल बाय पाई लिखा है, एम एल को फिर से कैपिटल एम लिखा है, और m by pi is actually the right answer, C is the right answer not B, remember that, ठीक है। तो बी जिन्होंने मेरा देख के बी लगा लिया, भगवान तुम्हें माफ नहीं करेगा। अच्छा पाई आर, यस, क्योंकि मैं यहाँ पे बिल्कुल रुका इसलिए हुआ हूँ कि जस्ट इन केस, क्योंकि मेरा भी क्या ना क्या दिमाग क्या इधर उधर चलता रहता है। I think your B answer is actually correct, B answer is actually correct, है ना। यहाँ पे काफ़ी गॉड बॉड हो गया, but B answer is actually correct because what I have overlooked here is that 2 pi r नहीं होगा, पाई आर होगा। यस, कुछ बच्चे जगे हुए हैं उस केस में 2 पाई आर के बजाय पाई आर लिखना था ना, सेमी सर्कल का लेंथ, तो pi r equal to L, r equal to this, and 2 remains intact. You are right, you are right. M into L की वैल्यू कैपिटल एम और वो 2 भी आएगा तो बी आंसर बिल्कुल आएगा। Okay, alright, is that clear to everyone? कोई दिक्कत तो नहीं किसी को, अभी लग तो नहीं रहा किसी को कि ना, ठीक है। ये अपना एक क्वेश्चन 2 हुआ। तो इस तरह के क्वेश्चंस अगेन अपन ने पहले किए हुए हैं, याद होगा आपको जो बच्चे अपने मैग्नेटिक मोमेंट वगैरह के लेक्चर्स में आ रहे हैं, we have done this question. What is now important here is कि कैसे ये जो सेटअप है जिसकी अपन बात कर रहे हैं, ध्यान देना कि प्लस एम और minus m separated by some distance 2l has a magnetic moment m into 2l is very similar to your dipole moment. ये बात तो अपन बात कर ही रहे हैं, बट एक बार दोनों को साइड बाय साइड रख के देख लेते हैं कि कैसे माइनस क्यू माइनस एम जैसा है, प्लस क्यू प्लस एम जैसा है, दोनों के बीच में अगर 2l distance है हमने लिखा जैसे मैग्नेटिक मोमेंट, याद होगा आपको वहां पे डायपोल मोमेंट को भी हम Q into 2L लिखते थे, ठीक है। और कैसे डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या होती थी बच्चों, डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन होती थी माइनस क्यू से प्लस क्यू, ये डायरेक्शन देख रहे हो, this is direction of P, small p भी लिखते थे कई बजे, कई जगह पे कैपिटल पी भी लिखते हैं इसको, है ना। तो इसको अपन कैपिटल एम लिख रहे हैं। What is the direction of capital M? From south to north, from south to north direction. तो बहुत सिमिलैरिटी दिख रही है आपको। कुछ सिमिलैरिटी में यहाँ पे ये भी देखो कि यहाँ पे two equal and opposite charges separated by a small distance बोलते थे अपन, याद है जब भी डेरिवेशंस कर रहे थे इसके अपन, हम 2L को एक छोटा डिस्टेंस बोल रहे थे। और यहाँ पे भी वही चीज़ है कि equal and opposite magnetic poles, तो ये मैग्नेटिक पोल्स जो है वो आपके दो चार्जेस की तरह एक कंसेप्ट हो गया, एक magnetic pole plus M plus Q की तरह, माइनस एम माइनस क्यू की तरह, ठीक है। और इसकी भी डायरेक्शन और उसमें आप देख सकते हो, हालांकि ऑब्वियसली यूनिट्स अलग है, कूलम मीटर यूनिट्स अलग है, एम्पियर मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये अगर इतनी सिमिलैरिटी रखते हैं दोनों, तो हमने जो electric field due to an electric dipole के एक्सप्रेशंस निकाले थे, बहुत जगह निकाले थे, किसी ने मिस किया again electric dipole lecture number 11 12 कौन सा है बताना कमेंट्स में, नए बच्चों को पता नहीं होगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का लेक्चर नंबर I think 12 में अपन ने डायपोल कवर किया था, जिसमें हमने ये निकाला था कि माइनस क्यू प्लस क्यू की वजह से इसी लाइन पे, यानी कि एक्सियल लाइन पे जो इलेक्ट्रिकल फील्ड हम निकालते थे, पहला एक्सप्रेशन अपन ने ये डिराइव किया था, याद करो, E is equal to, ये पूरी चीज़ के होती थी, इस चीज़ को हम लिखते थे K into 2P divided by R cube. कुछ बच्चों को ये ऐसे रटा हुआ है जैसे उन्होंने ये चीज़ कल ही पढ़ी है, असल में उन्होंने 2 महीने पहले पढ़ी थी, बट याद इसलिए है क्योंकि इस पर अपन ने ढेर सारे क्वेश्चन भी बना लिए थे ट्रिकी वाले, और उनको इसलिए आज तक याद है। तो ये फंडा होता है बच्चों, देखना पढ़ा तो सभी ने है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लाइन होती है जिसको अपन इक्विटोरियल लाइन बोलते हैं। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर क्यों बोल रहा हूँ उसको, माइनस क्यू प्लस क्यू के एग्जैक्टली बीच में परपेंडिकुलर है। इस केस में भी एक एक्सियल पॉइंट पे, सॉरी इक्विटोरियल पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू अपन K P by R cube लिखते थे, K P by R cube लिखते थे। अच्छा, जिनको ये फॉर्मूले याद नहीं है लिख जरूर लेना, अगर रिकॉलेशन हो जाए। हमने ये भी बात करी थी कि इसकी जो डायरेक्शन है वो माइनस क्यू से प्लस क्यू है, इसकी जो डायरेक्शन होती है एक्चुअली ऑपोजिट टू पी होती है। इसको हम जब वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं, एक्सियल सॉरी इक्विटोरियल पॉइंट है ना ये, तो हमने ई ई लिखना है, यहाँ पे भी अपने को ई ई लिखना चाहिए।
इक्वेटोरियल पॉइंट और एक्सियल पॉइंट। इक्वेटोरियल पॉइंट पे K P divided by R cube लिखेंगे हम, बट ये चीज़ का ख्याल रखेंगे कि ये ऑपोजिट डायरेक्शन में होता है, opposite direction to the dipole moment. तो इस चीज़ को याद रखो, ये अपन ने डिराइव किया था। यहाँ पे भी अगर मैं डायरेक्शन की बात करूँ, this is minus Q to plus Q in the same direction as P। P का डायरेक्शन चमक रहा है माइनस क्यू से प्लस क्यू। उस केस में एक्सियल पॉइंट यानी कि इन दोनों की लाइन ज्वाइनिंग वाले पॉइंट पे electric field E A vector क्या लिखते थे हम, that was 2 K P के डायरेक्शन में आता है वो, divided by R cube. P से पैरेलल होता है, सेम डायरेक्शन में होता है। This you must know, if not तो लिख लेना एक बार जैसे मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। फिर अपन ने एक जनरल पॉइंट पे भी निकाला था, तो याद होगा नंबर 3, एकदम एक रैंडम जनरल पॉइंट पे भी अपन ने टोटल नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था, जिसकी ये मैग्नीट्यूड आती है और इसका डायरेक्शन अपन ने अलग से लिखा था। कुछ लोगों को याद होगा वो डायरेक्शन, किसी को याद है तो जल्दी से बताओ कि कैसे इसका ये एंगल तो थीटा होता है बट ये एंगल अल्फा होता है, तो tan alpha अपन ने क्या निकाला, tan alpha कितना निकाला था, किसी को याद है, किसी ने सही लिखा है तो tan theta whole thing by 2। इस पे भी अगेन आपको याद होगा हमने क्वेश्चन किया था। तो ये सारे फॉर्मूले थे इलेक्ट्रिक डायपोल के वजह से आसपास के रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड के, समझ में आ रहा है, electric field on the equatorial यानी कि perpendicular bisector line, axial line and एक और जनरल पॉइंट पे अपन ने इन दोनों को निकाला था, फिर स्क्वायर करके ऐड कर दिया था, अंडर रूट कर दिया था। नेट मतलब ये 3 cos square theta वहीं से आता है क्योंकि यहाँ पे आपको cos theta वाला टर्म बनता है। तो उस केस में देखना ज़रूर, एज I said, अगर आपको आप बहुत बिजी लोग हैं ना, आपको टाइम नहीं है यार, उस केस में आपको वन शॉट बना के दिया हुआ है, ठीक है। <laughs> तो ये आपके इलेक्ट्रिक फील्ड के, और यहाँ पे ऐसे होता है और यहाँ पे सेम डायरेक्शन में, same as P is opposite to P, this is opposite to P, इसलिए यहाँ पे माइनस साइन दिख रहा होगा आपको, और यहाँ पे सेम डायरेक्शन एज पी। फिर इसमें अल्फा पे होता है tan alpha की वैल्यू, ठीक है बच्चों। अच्छा, यहाँ पे भी एक करेक्शन है उसको मैं कर देता हूँ, प्लस क्यू से माइनस क्यू की डायरेक्शन में था ये, जो एक दो करेक्शन छोटे मोटे थे वो भी मैंने कर दिए हैं। अभी ये सब कुछ करेक्ट है। ऑलराइट, मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों में लिखा है, but again doing this once again, क्योंकि अपने यहाँ पे कुछ बच्चे होंगे जिनको ये चीज़ नहीं चमकी एक बार में, कोई दिक्कत नहीं है, दूसरी बार हम हर बार करते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी क्या होगी अगर आपके पास एक मैग्नेटिक डायपोल है। मैग्नेटिक डायपोल मतलब बार मैग्नेट, ध्यान दीजिएगा, एन की जगह पे प्लस एम कंसिडर करो, एस की जगह पे माइनस एम कंसिडर करो, तो ये माइनस से प्लस की डायरेक्शन में मैग्नेटिक मोमेंट, फिर इसी के एक्सिस पे एक पॉइंट पी पे पहुंचे अपन, ये हुआ एक्सियल, ये हुआ एक्सियल पॉइंट। इस एक्सियल पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या है, K 2m by r cube, similar expression. जो बच्चे अपने इस पूरी सीरीज में रेगुलर थे उनको याद होगा, ये वाले पॉइंट पे अपन ने डेरिवेशन भी किया हुआ है। के की वैल्यू यहाँ पे म्यू नॉट बाय 4 पाई आती है, 2m by r cube. अभी थोड़े दिन पहले अपन ने मैग्नेटिक फोर्स के 6th lecture में इसको डिराइव किया था, आपको याद होगा। This directed from south to north in the same direction, axial point पे सेम डायरेक्शन में आता है। इक्वेटोरियल पॉइंट पे क्या आता है? इक्वेटोरियल मतलब कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर वाला पॉइंट, इस पे इक्वेटोरियल पॉइंट पे ऑपोजिट डायरेक्शन में आता है, मतलब नॉर्थ से साउथ की डायरेक्शन में आता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में आता है। मैग्नीट्यूड क्या होता है? K m by r cube. यहाँ देखना बच्चों जल्दी से, K P by r cube हो गया, K m by r cube, ठीक है। के की value mu naught by 4 pi है, यहाँ पे 2 P by are cube था, K into 2 P by r cube, यहाँ पे 2 m by r cube हो गया। और डायरेक्शन वही है, डायरेक्शन वैसे ही है। इनफैक्ट एक जनरल पॉइंट पे भी formula of magnetic field is same. General point को थर्ड केस मानते हैं, मैग्नेटिक फील्ड सेम है। और इसका जो डायरेक्शन था again as I said tan alpha is 1/2 tan theta, और इसका जो एंगल आता था, आपको एंगल वाली चीज़ फिर से मैं रिकॉल करवा रहा हूँ कि ये अपना थीटा होता था। थीटा क्या होता था? इस पॉइंट का जो मैग्नेटिक मोमेंट से डायरेक्शन है, मैग्नेटिक मोमेंट से थीटा डायरेक्शन है। फिर इस पॉइंट से भी अगर ये इस लाइन से अल्फा है, इसका टोटल एंगल हो जाता है alpha plus theta, total angle हो जाता है alpha plus theta with the axial line, ठीक है। ये सही चीज़ अब अपन ने पढ़ी हुई है, तो I will spend more time on those thing जो कि नई है इस पूरे डिस्कशन में, है ना। ये चीज़ पहले भी पढ़ी हुई है, तो नई क्या है कि भाई एक क्वेश्चन करके अपन इस चीज़ को समझ सकते हैं, तो अपने को कॉन्फिडेंस आ जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर एक बार पढ़ के सब लोग अपने हिसाब से लगाएं और 30 सेकेंड के अंदर लगाएं, ठीक है। क्वेश्चन करोगे तो क्लियर हो जाएगा वो जो चीज़ अपन ने यहाँ पे अभी जस्ट डिस्कस करी है। मोस्ट ऑफ you know, मैं उस हिसाब से एक्सप्लेन किया हर चीज़ कि कोई बच्चा शायद एकदम ही नया हो तो वो भी समझ पाए, अगर वो धीरे धीरे देख रहा है, 2x पे ना देखें, 1x पे देखें, ज़्यादा समझ में आएगा। दिमाग की स्पीड भी वही होती है तुम्हारी। तो यहाँ पे बार मैग्नेट का लेंथ दे रखा है, यानी कि 2L दे रखा है। फिर पॉइंट्स A और B पे अलोंग the axis ही दे रखे हैं ये दोनों। आपको सपोज नॉर्थ यहाँ पे दिया है, साउथ यहाँ पे दिया है, along the axis these two points are there at 24 centimeters and 48। तो ये R1 है या R2 है, ऑन the opposite side है लेकिन, है ना। तो ratio of magnetic field here and here, ठीक है। यहाँ पे जो B है B1 है इनफैक्ट, वो क्या होगा एक्सियल पॉइंट पे क्या होगा बेटा, mu naught by 4 pi axial point पे क्या होता है 2m by r cube, ठीक है। देख लो फॉर्मूला भी देख लो, एक्सियल पॉइंट पे 2m by are cube वाला, ये एक्सिस पे ये पॉइंट लिया अपन ने, यस इस पॉइंट पे ऐसे होगा और इस पॉइंट पे जो भी होगा वो 2m by r2 cube हो जाएगा। और इन दोनों को जब आप डिवाइड करेंगे, इन दोनों को अब आप जब डिवाइड करेंगे, क्योंकि यही पूछा है आपको किस रेशियो में होगा, रेशियो भी बच्चों वही ऑर्डर में जिसमें पूछा है, magnetic field at A and B, मतलब कि 1/2 निकालना है। जो बच्चे B लिख रहे हैं I think वो गलत है, आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ओवरलुक कर दी है कि डायरेक्शन will be same, इसलिए ज़्यादा समझदारी नहीं। यहाँ पे देखना, मैग्नीट्यूड तो आपने सही निकाला है, मैग्नीट्यूड तो आपने सही निकाला है, मैग्नीट्यूड तो आपने बिल्कुल सही निकाला है, लेकिन बात रह गई डायरेक्शन की। वो ऑप्शन मैंने डाले इसलिए जानबूझ के। बात यह है कि ये और ये पॉइंट पे, एक्सियल पॉइंट पे, चाहे वो लेफ्ट साइड में हो चाहे वो राइट साइड में हो, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन सेम होती है, क्योंकि साउथ में एंटर करती है, नॉर्थ से एमिट करती है। इनफैक्ट ये पॉइंट इलेक्ट्रिक डायपोल में भी हमने कवर किया हुआ है यार, ये माइनस क्यू की तरफ तो एंटर होगा और प्लस क्यू से निकलेगा। तो direction of electric field, direction of electric field on both side on the entire axial line is actually same. मस्ती हो गई ना तुम्हारे साथ, मजाक मजाक में हो गया आपके साथ। तो yes, the point to be recalled here is कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसे बिहेव करती है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसे बिहेव करती है। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जो आप ऑलरेडी जानते हैं, let's do them quickly. कैसे they are used to represent the magnetic field in a region. आपको पता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हाइपोथेटिकल होती है, रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करती है। किसी एक महाशय ने कंसेप्ट को बनाया है, इमेजिनरी कंसेप्ट है, उन महाशय का नाम कमेंट्स में लिखें। और यस, माइकल फैराडे ने यही बोला था कि these are magnetic field lines which are starting at north ending at south, है ना। They are in fact closed curves. Closed curve की जगह लूप भी बोल सकते हो आप इनको। और कहाँ स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों? नॉर्थ पे स्टार्ट कर रहे हैं, एंड करें साउथ पे। बट क्योंकि क्लोज्ड कर्व है तो अंदर में भी है, जैसे मैंने शुरू में बताया इस वीडियो के, आपको अंदर में साउथ से नॉर्थ डायरेक्शन में आना पड़ेगा, बाहर में तो आपको outside the magnet you are clear that north से साउथ में होगा, और अंदर में बच्चा साउथ से नॉर्थ डायरेक्शन में दिख रहा है आपको अंदर में, मतलब मैग्नेट के अंदर में। और क्या आपको यह भी दिख रहा है कि कैसे इस पॉइंट पे, एक्सियल पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, ऐसे सारे ही एक्सियल पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में है। तो पिछले क्वेश्चन में B1 B2 जिनका डायरेक्शन सेम था, मैग्नीट्यूड बस आर क्यूब के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, आर डबल कर दिया तो मैग्नीट्यूड 1/8 हो गया, तो यहाँ पे मैग्नीट्यूड 8 टाइम्स होगा, यहाँ पे 1:8 है ना, यहाँ पे ज़्यादा है यहाँ पे कम है। I think 8 तो निकाला आपने सही, लेकिन क्या हो गया यहाँ पे आपने डायरेक्शन की गड़बड़ कर दी थी, ठीक है। Is that clear to everyone how these two points have same direction and also अंदर में ये डायरेक्शन होता है। The tangent drawn at any point gives the direction of the magnetic field. क्या इसमें कोई नई बात है? क्या आपको इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकालनी है तो यहाँ पे एक टेंजेंट ड्रॉ करना पड़ेगा बेटा। क्या ये सारी चीज़ें अपन ने इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए भी बोली थी और मैग्नेटिक फील्ड के लिए भी। Recently lecture 4 magnetic field series का पूरा इसी को डेडिकेटेड था कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, क्योंकि पूरा लेक्चर करा हुआ है तो अभी इसको शॉर्ट में कर रहे हैं अपन। Tangent drawn at any point gives the direction of magnetic field, and because there cannot be two tangents in different directions at same point, तो अपन बोलते हैं कि they will not intersect also, they will not intersect at any point. यहाँ पे भी ये दोनों इंटरसेक्ट नहीं कर सकते, यहाँ अंदर में भी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि सिंपल सी बात है कि अगर इंटरसेक्ट कर दिया तो दो डायरेक्शन हो गए टेंजेंट के, which is not possible, क्योंकि magnetic field lines are representing net magnetic field. जहाँ पे भी आप मैग्नेटिक फील्ड लाइन बना रहे हो वो नेट मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को बताना चाहिए, और दो डायरेक्शंस हो नहीं सकती नेट की, एक ही होगी तो इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। ये पॉइंट्स I think सभी को क्लियर है। What other things are similar here and in electrostatics? तो we are doing a comparative study right now of, और इनफैक्ट आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स भी रिवाइज हो रहा है, मैग्नेटिज्म भी रिवाइज हो रहा है, इसलिए ये बेस्ट टॉपिक होता है रिविजन के लिए। जो बच्चे यहाँ पे चीज़ों को कंपेयर कर पा रहे हैं, सोच पा रहे हैं, मज़े ले रहे हैं पूरे। और जो बच्चे यहाँ पे देखना, अगर थोड़ा बहुत भी इलेक्ट्रिक डायपोल के बारे में कुछ चीज़ जानते हैं तो मैग्नेटिक डायपोल में वैसी की वैसी है। इमेजिन एन इलेक्ट्रिक डायपोल, यहाँ पे दिख रहा है आपको -Q plus Q, इसका डायपोल मोमेंट कैसे हो गया, P इस डायरेक्शन में हो गया। फिर इसको एक इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है जो कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, और इन दोनों पे कैसे फोर्सेस लगते हैं? बोलते थे कि पॉजिटिव चार्ज पे along the field, negative charge पे opposite to the field, and that makes the net force on an electric dipole in uniform magnetic field zero, in uniform electric field sorry zero. Uniform electric field में ही होगा ऐसा कि इस पे और इस पे ऑपोजिट डायरेक्शन में कैंसिल हो जाएगा। याद एक क्वेश्चन था नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड का जिसमें नेट फोर्स नॉन जीरो भी हो सकता है, बट हम लोग यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड की मोस्टली बात करते हैं। फोर्स जीरो होता है, लेकिन क्या टॉर्क भी जीरो होता है? टॉर्क की वैल्यू याद है बच्चों, इस पे जो फोर्स लग रहा है, इस पे जो फोर्स लग रहा है, इसके अबाउट एक इस डायरेक्शन में टॉर्क बना रहा है, और टॉर्क की जो डायरेक्शन है वो पी क्रॉस सी की डायरेक्शन होती। पहले अपन ने लिखा था टॉर्क की direction P E sine theta, फिर पूछा था कि यार ई क्रॉस पी ले या पी क्रॉस ई ले, because it should make sense directionally also. देखना हमने बोला था पी ऐसे है, ई इस डायरेक्शन में है, और पी क्रॉस ई कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें अपन ने कर रखी है, ठीक है। पी क्रॉस ई इस डायरेक्शन में आता है जो कि टॉर्क की डायरेक्शन है, तो अपन ये एक फॉर्मूला लगा देते हैं। ये फॉर्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इस पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। बट अभी तो बात ये रही कि ये अगर फॉर्मूला रहा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, then वही चीज़ magnetic dipole in the uniform magnetic field में भी होगा क्या? मैग्नेटिक डायपोल आपने चिपका दिया है एक ऐसी सिचुएशन में जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म है। अगर यूनिफॉर्म है तो उस केस में या इनके दोनों पे जो फोर्सेज होंगे, अब देखना इसमें फोर्सेस कैसे लगेंगे। जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में Q into E लगता था, यहाँ पे M into B लगेगा। M क्या है यहाँ पे? मोनोपोल की स्ट्रेंथ। यहाँ पे नेगेटिव मोनोपोल है, इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा M into B, इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा M into B। क्या नेट फोर्स यहाँ पे भी जीरो हो जाएगा? यस। क्या हमने अगेन मैग्नेटिक फोर्स लेक्चर 5 के एंड में सीखा है और डिराइव किया है कि torque M B sine theta होता है। वहाँ पे एक लूप के लिए किया था, यहाँ पे यही चीज़ एक डायपोल के लिए, मतलब कि एक बार मैग्नेट के लिए भी ट्रू है। इन दोनों फोर्सेस की इसके अबाउट फिर से इस डायरेक्शन में एक टॉर्क यानी कि कपल आ रही है और वो m cross B से रिप्रेजेंट करते हैं। Tau equal to m cross B and उसका एक कजन, उसका एक मौसेरा भाई जो कि आपने पहले पढ़ लिया था, tau is equal to P cross E, दोनों बहुत सिमिलर है ना। आपने इसको देखा, आपने इसको बोला अरे तेरे भाई को तो मैं जानता हूँ, मैंने तो देखा हुआ है, उससे मैं मिला था 2 महीने पहले करीब, तेरी और उसकी शक्ल आते एकदम सेम है, तुम कैसे भाई हो? बोला वो मेरे मामा का लड़का। अरे अरे, then it makes sense. ठीक है, समझ में आ रही है चीज़ें? चलिए समझ आ रही तो क्वेश्चन करेंगे। बात इतनी सी है कि अगर यस बोला है तो सवाल बन जाएगा। सवाल काफ़ी सिंपल है, सवाल साथ में चलो एक बार आप लोग ट्राई करके बता दो। मैग्नेटिक मोमेंट m की वैल्यू आपको दे रखी है, देखना यूनिट्स क्या है, ampere metre square. Magnetic moment I into A अपन निकालते थे, यहाँ पे 50 I cap ampere metre square दिया हुआ है। और मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू अगर आपको अगेन वेक्टर नोटेशन में आई जे में दिया है तो करना क्या होता है, इसमें आपको क्रॉस प्रोडक्ट करना होता है। पूछ लिया यहाँ पे टॉर्क, काफ़ी चिंदी सवाल, 10 सेकंड में आंसर कर दो बस, और लिख के कर रहा हूँ मैं प्रॉपरली, आप इसको ओरल भी कर सकते हैं, मुझे लिखना पड़ेगा अगर यहाँ पे कोई बहुत ऐसे बिजी लोग हैं ना, यहाँ पे आजकल बहुत बिजी लोग हैं जो मतलब खुद नहीं लिखते बट एक्सपेक्ट करते हैं। तो 150 आई क्रॉस जे क्या होता है बेटा, के, आई क्रॉस जे याद करो के होता है, जे क्रॉस आई माइनस के होता है, और 150 इसका मैग्नीट्यूड है न्यूटन मीटर में। वेरी नाइस। तो this is how you calculate torque usually, and we'll have like more questions on torque, but we'll do a PYQ session of this. If you are up for it, comment जरूर करना, मुझे बताना कितना जल्दी चाहिए, क्योंकि 21 एस्पिरेंट्स का भी JEE मेन बहुत करीब है। अगर इस पे पूरी सीरीज पे एक PYQ करना है या एक दो भी करना है, कमेंट्स में बताना। और उसमें मैंने होमवर्क में क्वेश्चन दिए उसको मैं लेकिन वहाँ पे लूँगा, है ना, अभी थ्योरी निपटाना ज़रूरी है। तो ये एक टॉर्क वॉर्क निकाल सकते हैं एम क्रॉस बी से, ये एक फंडा था। अच्छा, आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में डायपोल का थीटा 1 से थीटा 2 तक टर्निंग वाला एक्सप्रेशन याद है कि नहीं?
अगर आपने एक इलेक्ट्रिक डायपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड से थीटा 1 पे रखा इनिशियल पोजीशन और थीटा 2 पे लेके गए फाइनल पोजीशन में, तो यही मैंने यहाँ पे लिखा है कि थीटा 1 से थीटा 2 टर्न करने पे क्या work done PE cos theta 1 minus cos theta 2 होता है। यस, ये एक्सप्रेशन भी जीवन में पहली बार देख रहे हो तो देखना जरूर। इलेक्ट्रिक डायपोल के दो लेक्चर अपन ने किए थे, lecture 13 is I think the lecture जिसमें ये अपन ने डिराइव किया था स्क्रैच से, जीरो से। Work done PE cos theta 1 मतलब शुरुआती एंगल, कॉस थीटा 2 मतलब फाइनल एंगल। कभी कभी जैसा एक क्वेश्चन बनता है कि आपको शुरुआत में तो दोनों अलाइंड थे, पैरेलल थे, मतलब थीटा 1 की 0 डिग्री वैल्यू क्या हो गई, पी इस डायरेक्शन में है, ई भी इसी डायरेक्शन में है, और थीटा 1 की वैल्यू 0 डिग्री, फिर थीटा 2 थीटा पे आपने इसको टर्न किया है, उस पूरे प्रोसेस में वर्क डन कितना हो जाता है, ये अपने याद करो, इस पर क्वेश्चन किया था। इस तरह के क्वेश्चंस में आप बस कॉस थीटा 1 को कॉस 0 मतलब कि 1 रख देते हो, कॉस 0 को 0 मत रख देना कभी गलती से भी, इतना भी लाइट मत लेना चीज़ों को। तो 1 माइनस कॉस थीटा भी एक स्टैंडर्ड फॉर्मूले की तरह अपन यूज़ करते थे। ये भी कुछ एक चीज़ थी जो अपन ने पढ़ी थी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, लेकिन वही चीज़ अब मैग्नेटिक फील्ड में भी अगर एक मैग्नेटिक डायपोल रख दिया है, अगर हमने, अरे ये मस्त कुछ हो रहा है तो पता नहीं क्या हो रहा है, बट मैंने यहाँ पे कुछ तो नोटिस किया। एनीवे, मैग्नेटिक फील्ड में एक मैग्नेटिक मोमेंट रख दो, ये जी मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक मोमेंट दिख रहा है आपको, इनिशियल पोजीशन थीटा 1, M initial बोलूँगा मैं, और मैग्नेटिक मोमेंट की फाइनल पोजीशन एम फाइनल ऐसी है। उस केस में क्या हो जाता है, again work done by in rotating this from theta 1 to theta 2। और ये कौन सा वर्क होता था आपको याद होगा, this was the work done by the magnetic field, W equal to M B cos theta 1 minus cos theta 2। ये फॉर्मूला आपका वहां पे देखो PE हो जाता है, यहाँ पे हो जाता है MB, ठीक है। ये टॉपिक आपका बिल्कुल एकदम सिमिलर है, और क्योंकि ये चीज़ भी डिराइव करी हुई है ना, don't think कि अपने अपने चैनल पे बच्चा JEE मेन एडवांस या आप लोग कई बार है ना ओलंपियाड लेवल भी एम करते तो उस लेवल का भी कंटेंट मैंने टाइम एंड अगेन अलग अलग फॉर्मेट में डिलीवर किया है, याद करो चैलेंजर सीरीज। यस, वो सारी चीज़ें आपको डिराइव करी हुई है, बट अभी क्योंकि ये चीज़ करी हुई ऑलरेडी तो मैंने लिख दिया डायरेक्टली। Do you agree क्या थीटा 1 0 डिग्री होता है, थीटा 2 थीटा होता है, तो उसमें work done 1 minus cos theta form में आ जाता है, ठीक है। कंफर्टेबल, हड़बड़ी नहीं करनी है, आराम से या तो ये एक्सप्रेशन लिखो, ये एक्सप्रेशन कभी नहीं लिखा है तो इसको याद करो, ये भी नहीं लिखा है एकदम ही वर्स्ट केस है तो फिर देखना ज़रूर जो लेक्चर्स को मैं जहाँ पे रेफर कर रहा हूँ, ठीक है। एक क्वेश्चन ज़रूर करेंगे so that you will be feeling confident about the concept we have just done. एक क्वेश्चन भी कर लेते हैं ना कई बार तो आपको इनफ कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ यार ये चीज़ मेक सेंस कर रही है। मैग्नेटिक नीडल मतलब बार मैग्नेट ही हो गई, is lying parallel to magnetic field. Parallel मतलब कि इनिशियली उसका एंगल मैग्नेटिक फील्ड के साथ 0 डिग्री है। Now W units of work is required to turn it through 60 degree.
अभी थीटा 1 0 डिग्री से थीटा 2 60 डिग्री पे आने में W लगा, तो क्वेश्चन पूछ रहा है, वर्क डन नहीं पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है torque required to maintain the needle in this position. तो कितनी टॉर्क मैग्नेटिक फील्ड लगा रहा है और कितनी आपने लगानी पड़ेगी, M cross B is M B sine theta, वो आपको निकालना है। ठीक है जी, मेरे से पहले आंसर कर देना इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये 60 डिग्री पे है, तो मैं लिखूंगा कि इसको ज़रूरत है √3 MB by 2 की, लेकिन क्वेश्चन में आपको W दे रखा है तो W के टर्म्स में ऑप्शन दिख रहे हैं आपको। अगर आपने इस सवाल का आंसर जल्दबाजी में C लगाया है तो आप नालायक हैं, क्योंकि आप चीज़ों को बहुत लाइट ले रहे हैं जीवन में, और आपको चाहिए लिखना, चीज़ें लिख के अगर आप करेंगे तो आपको ए आंसर आएगा। ठीक है, और ए आंसर कैसे आएगा, क्योंकि वर्क डन की value MB cos theta 1 की वैल्यू 0 डिग्री, कॉस थीटा 2 की वैल्यू 60 डिग्री। तो पहली बात तो MB 1 minus 1/2 या MB by 2 पूरा का पूरा आपका W है जी, MB by 2 W है। आंसर ए कैसे आ रहा है समझ में आ रहा है, चीज़ों को कैसे लाइट नहीं लेना है, इतने ट्रिपल ई लेवल के, मतलब JEE main level के ही सवाल हैं। ऐसा एक और क्वेश्चन मैंने दिया है जो कि रिसेंट ईयर में आया है और होमवर्क में दिया है वो मैंने आपको, देखते हैं इसके आगे क्या जस्ट यार ये क्या नया नाटक हो गया। एनीवे हाँ, तो वो मैंने एंड ऑफ the homework में दे दूंगा, उसको भी ट्राई करना, सिमिलर क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 5 समझ में आया। क्वेश्चन नंबर 6 में, क्वेश्चन नंबर 5 में ये समझ में आया तो आपको वर्क डन के अलावा पोटेंशियल एनर्जी भी याद होगा। Potential energy in electric field of a dipole, तो डायपोल का अपन रेफरेंस लेते थे 90 डिग्री पे, कि 90 डिग्री पे P और E का पोटेंशियल एनर्जी जीरो होता है। फिर अदर एंगल्स पे जैसे कि थीटा एंगल पे है ये, तब पोटेंशियल एनर्जी क्या होता था, वर्क डन से निकाल देते पोटेंशियल एनर्जी, 90 डिग्री पे रेफरेंस लेते थे तो ये टर्म जीरो हो जाती थी और माइनस आ जाता था, माइनस PE cos theta. ये किसके लिए लिख रहे हैं हम, ये हम लिख रहे हैं बेटा इलेक्ट्रिक डायपोल का इलेक्ट्रिक फील्ड में पोटेंशियल एनर्जी, जिसको डॉट प्रोडक्ट की फॉर्म में मैंने आपको याद करवाया था। तो ये एक्सप्रेशन हमने किया है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के लास्ट लेक्चर्स में, ठीक है। यही एक्सप्रेशन अभी थोड़े दिन पहले अपन ने जब मैग्नेटिक लूप का potential energy in a uniform magnetic field निकाला था, वहाँ पे भी 90 डिग्री पे अपन ने रेफरेंस लिया था, वहाँ पे लूप था, यहाँ पे एक मैग्नेट हो जाएगी, साउथ ऐसे है नॉर्थ ऐसे, जब वो 90 डिग्री पे तब उसका डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाता है, अदरवाइज क्या हो जाता है माइनस MB cos theta या फिर माइनस एम डॉट बी।
ये छोटे छोटे फॉर्मूले आपको लिख लेने हैं, आपको इनको क्या करना है, लिखा ज़रूर रखना है। अगर इनके डेरिवेशन में कभी कोई दिक्कत आए तो मैंने क्या बोला, मैग्नेटिक फोर्स का लास्ट लेक्चर, फोर्स अलग है फील्ड अलग सीरीज है, मैग्नेटिक फोर्स का लेक्चर 6 में ये चीज़ अपन ने डिराइव किया हुआ है और यही चीज़ अपन ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के डायपोल वाले सेकेंड लेक्चर में, यानी कि 13th lecture होगा I think, में करा हुआ है। तो ये बात अगर क्लियर है तो ये क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर आप लोग अभी करेंगे। Let's see who does it first. ठीक है, खेल गया क्वेश्चन, हाँ यार छोटा क्वेश्चन था पिछले वाला, खेल गया लेकिन दोबारा <laughs> ये भी है, मेन 17 में आया। देखो क्या लगता है इस सवाल का आंसर। जब मैग्नेटिक मोमेंट को, मैग्नेटिक डायपोल को कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड यानी कि यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी कब होती है? जब मैक्सिमम टॉर्क होती है। रटना नहीं है, ऐसे हाँ हाँ नहीं करना है। टॉर्क का एक्सप्रेशन याद करो, MB sine theta. Potential energy का एक्सप्रेशन याद करो, माइनस MB cos theta. दोनों में कुछ कुछ वैल्यू सब्सटीट्यूट करो। फॉर एग्जाम्पल टॉर्क मैक्सिमम कब होती है? जब थीटा 90 डिग्री होता है। Torque is maximum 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 when theta is 90 degree. Minimum कब है? जब 0 डिग्री होता है। Now you see that जब मैक्सिमम है थीटा 90 डिग्री है तब यू की वैल्यू 0 है, पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू 0 है। तो सी जिसने लिख दिया इस पॉइंट पे वो ज़िंदगी में सही कर रहा है। Very nice. Minimum potential नहीं होगा, 0 होगा, समझ रहे हो? मिनिमम कब होता है याद है? मिनिमम होता था थीटा इक्वल टू 0 डिग्री के लिए यू की मिनिमम वैल्यू आती है माइनस एम डॉट बी करो, अभी माइनस MB cos 0 करो तो आ जाती है minus MB. That used to be our stable equilibrium position. And there was one case where theta was 180 degree, where U was in fact maximum, जो कि प्लस MB था। तो यहाँ पे कुछ बच्चे अपना दिमाग अपना आपा खो बैठे हैं ये सब सुन के, उन्हीं के लिए रेकमेंड बार बार कर रहा हूँ लेक्चर 6, जो चीज़ दोबारा की जा चुकी है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में तो किया, मैग्नेटिज्म में भी किया, लेक्चर 6 मैग्नेटिक फोर्स, तो देखना बनता है। तो ये चीज़ें ऊपर से जा रही तो ये देखना बनता है। क्वेश्चन आ रहे हैं as you can see, can not be taken lightly. All right, what other things can come? A very important part now coming up is actually time period. जब ये एक बार मैग्नेट को आपने यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया, ठीक है, जब इमेजिन करो एक मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में, इसको ध्यान से देखना BH लिखा हुआ है, क्योंकि ये अर्थ मैग्नेटिज्म में भी एक horizontal component of magnetic field आता है, इसको BH बोल देते हैं। उसमें भी अपन इस तरह के क्वेश्चंस एक्सपेक्ट करेंगे। अर्थ मैग्नेटिज्म नेक्स्ट लेक्चर है, और देखना कैसे इसमें अगर मैग्नेटिक मोमेंट के साथ थीटा एंगल बना रखा है, Magnetic moment m into L, उसके साथ थीटा एंगल अगर मैग्नेटिक फील्ड ने बना रखा है तो आप क्या लिखेंगे, टॉर्क की value M B sine theta है। बच्चों देखना सब लोग, टॉर्क की value M B sine theta है। क्या टॉर्क आई अल्फा होता है? और क्या थीटा स्मॉल हो तो साइन थीटा को थीटा लिखा जा सकता है? यस, SHM होने वाला है, ऑसिलेशंस होने वाले हैं एक बार मैग्नेट का एक मैग्नेटिक फील्ड में। आप लोग भी लिखो, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बनाओ, मैग्नेटिक मोमेंट ऐसे बनाओ, मैग्नेटिक मोमेंट ऐसे बता सकते हो आप। और उस केस में टॉर्क ये लग रहा है तो, और स्मॉल थीटा अपन देख रहे हैं क्या होने वाला है, और स्मॉल स्मॉल ऑसिलेशंस के लिए क्या होने वाला है। We are seeing that alpha is equal to MB divided by I theta. अच्छा, ये चीज़ क्या हो गई है, ये श्रीमान एक ऐसी इक्वेशन हो गई है जो कि एंगुलर SHM की याद दिलाती है। एंगुलर SHM हम पढ़ते हैं SHM के एंड में, सिंपल हार्मोनिक मोशन में A is equal to minus omega square x होता था। एंगुलर में क्या हो जाता है, alpha angular acceleration minus omega square theta. Theta क्या चीज़ है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, और ओमेगा क्या चीज़ है, एंगुलर वेलोसिटी मत बोलना <laughs> एंगुलर वेलोसिटी नहीं होता है, ये होता है आपका फ्रीक्वेंसी, जो फ्रीक्वेंसी होती है ऑसिलेशन की वो चीज़ होता है। उसी से इनफैक्ट याद करो time period 2 pi by omega आता है। तो दोनों को कंपेयर करेंगे हम, दोनों में कंपैरिजन करके हमारे पास टाइम पीरियड की वैल्यू 2 पाई बाय ओमेगा मतलब अंडर रूट ऑफ ये पूरा कचरा ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा मतलब आई बाय MB formula आता है। ये टाइम पीरियड का formula for a bar magnet in a magnetic field भी हम यूज करेंगे। आई क्या चीज़ है बेटा, moment of inertia of the bar magnet. M क्या चीज़ है उसका मैग्नेटिक मोमेंट। आई क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, नाम सुना ही होगा। कैपिटल एम मत पूछ लेना क्या चीज़ है, इतनी देर से वही पढ़ रहे हैं। मैग्नेटिक मोमेंट, और बी मत पूछ लेना, हद ही हो जाएगी इसमें। तो बी क्या है सर, बी तो मतलब पता ही होगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि दोनों की शक्लों में एक माइनस का डिफरेंस है सर। माइनस को कैसे जस्टिफाइड करते हैं ध्यान दीजिए कि कैसे अपन ने जब मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग एम है तो इक्विलिब्रियम बोला था, स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन बोली थी पीछे। जब इसको थीटा से टर्न किया, अब थीटा से कैसे टर्न किया, थीटा is like this, और इस पे जो टॉर्क आ रहा है या एंगुलर एक्सेलरेशन आ रहा है, दोनों सेम डायरेक्शन में होगा, वो ऐसे आ रहा है। टॉर्क एंड अल्फा ऐसे आ रहा है, थीटा ऐसे आ रहा है, उसकी वजह से यहाँ पे एक माइनस साइन अगर आप डायरेक्शंस कंसिडर करोगे तो लिखते ही हो, बट I think लिखने की जरूरत नहीं है। फिर comparing this and this you already know that angular SHMs are happening and then time period का ये फॉर्मूला है जिसको कुछ लोग यहाँ पे रट लेंगे, which is also fine, I don't mind. अगर आप इस चीज़ को रट लेते हैं यहाँ पे आपको याद होगा कि कैसे हमने एक क्वेश्चन जो कि डीपीपी में किया था, जेपीपी इस साल जेपीपी में किया था, जिसमें आपने मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने पे और थोड़ा सा हिलाने पे कैसे वो एक ऑसिलेशन करता है जिसकी time period electric dipole moment की है। और इसी का भाई आपको याद है ना, कजन ब्रदर है, I by MB होता है, अंडर रूट में I by MB होता है। दोनों फॉर्मूले क्लियर है, दोनों इलेक्ट्रोस्टैटिक्स मैग्नेटिज्म, कितनी सिमिलैरिटीज है, है ना, कितनी ज़्यादा सिमिलैरिटीज है। पढ़ भी क्यों रहे सर इसको, तो जल्दी जल्दी स्किप करो। वेरी गुड, स्किप करने से पहले सवाल, क्वेश्चन नंबर 7 हो गया ये। Let's see who can answer this soon enough, जल्दी आंसर करना। Bar magnet is already oscillating in, मैंने बोला ना अर्थ मैग्नेटिक फील्ड BH दिया रहता है आपको, horizontal component of earth magnetic field होता है वो। अर्थ मैग्नेटिज्म में भी ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, इसलिए इसको कर लेना, PYQ session में भी ले लेंगे। तो टी टाइम पीरियड क्या है? टी टाइम पीरियड है 2 pi under root I by MB। Question पढ़ने से पहले बच्चों के आंसर आ गए हैं, कैसे? बहुत चिंदी क्वेश्चन है। क्या चीज़ किया आपने? Now what happens to the time period if mass is quadrupled? Mass is quadrupled मतलब 4 गुना बना दिया है, 4 गुना बना दिया है। Yes, your answers are right. Maybe I have to check your answer. भाई आपका मास अगर 4 गुना हो गया तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया 4 गुना हो जाएगा बच्चों। मैग्नेटिक मोमेंट सेम है क्योंकि मैग्नेटिक मोनोपोल स्ट्रेंथ को चेंज नहीं किया, मैग्नेटिक फील्ड तो अर्थ का उतना ही रहने वाला है, बट मास को बच्चों डबल कर दिया, 4 टाइम्स कर दिया, क्वाड्रुपल मतलब 4 times. This will become 4 pi root of I by MB which is 2T R, 2T, very very close है ना। कुछ बच्चों ने ए लिख रहे थे बट अभी बी लिख रहे होंगे, B is the right answer. Yes, तो चीज़ें समझ में आ रही है। ये सबसे सस्ते सवाल है, ये प्लैनेट अर्थ पे एग्जिस्ट करने वाले JEE मेन के सबसे सस्ते सवाल होते हैं, इनको प्लीज़ इग्नोर ना करें। It's like एक लेक्चर से आपको 2 सवाल हो रहे हैं, है ना, कभी लकी हुए तो 3 सवाल, क्या जा रहा है तुम्हारा, पढ़ो ना इसको, एक एक लेक्चर भी नहीं देखोगे। चलो दूसरी बात जो है, इस तरह के और क्वेश्चन देखो कैसे आते हैं, ऑसिलेशन वाले कुछ और क्वेश्चन करेंगे, that will be 8, अपना लेक्चर हो जाएगा 10 मिनट में। तो सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ कि कैसे मैग्नेटिक फ्लक्स एक कंसेप्ट है जो कि आपने अभी तक तो नहीं सीखा है क्योंकि हम इसको पहली बार पढ़ते हैं EMI में, मैग्नेटिक फ्लक्स। बट आपको याद होगा हमने इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ा हुआ है गॉसेस लॉ में, वैसे कंसेप्ट है। इसके जस्ट बाद में EMI start करवाऊंगा आपकी, और उसमें आपकी मतलब आपकी बैंक की EMI नहीं, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नाम है चैप्टर का। तो यस, मैग्नेटिक फ्लक्स वहाँ पे भी होता है और इलेक्ट्रिक फ्लक्स आपने सीखा ही है। याद करो इलेक्ट्रिक फ्लक्स को कैसे डिफाइन करते थे, मैथमेटिकली कैसे डिफाइन करते थे, E dot DA, यहाँ पे B dot DA करना पड़ेगा, है ना। B dot DA क्या चीज़ है? मैग्नेटिक फ्लक्स, phi B से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ध्यान दो इसका मतलब क्या है कि ऐसा रीजन जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड एग्जिस्ट करता है, तो कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं जो कि परपेंडिकुलर क्रॉस कर रही है। परपेंडिकुलर क्रॉस कर रही है मतलब ये जो एरिया वेक्टर है इसके साथ ये परपेंडिकुलर कंपोनेंट कैसे निकलेगा, B perpendicular will be B cos theta, ठीक है। हम कितनी परपेंडिकुलर लाइंस क्रॉस कर रही है ये आइडिया कैसे लेते थे, हम ये छोटे से एरिया DA पे d phi निकालते थे बच्चों, वहाँ पे d phi अपन इलेक्ट्रिक फील्ड का निकालते थे E dot DA, यहाँ पे d phi B निकाल रहे हैं which is B dot DA। आज समझ आ रही, थोड़ी थोड़ी सिमिलरिटी आपको दिख रही है। आपको ओवरऑल एक चीज़ क्या देखनी चाहिए, यहाँ पे फ्लक्स का फॉर्मूला E dot DA के बजाय B dot DA का इंटीग्रेशन हो जाएगा। नंबर वन क्या चीज़ है, मैग्नेटिक फ्लक्स। मैग्नेटिक फ्लक्स मतलब total number of field lines, total number of field lines which are crossing the surface in the direction normal, मतलब परपेंडिकुलर ना। तो परपेंडिकुलर में कितनी लाइंस क्रॉस कर रही, यहाँ देखो, यहाँ पे कम कर रही, यहाँ ज़्यादा कर रही, यहाँ कम कर रही है। इनफैक्ट यूनिफॉर्म जब है, मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म होगा ना और B equal to constant होगा, तब क्या करते थे अपन, ये इंटीग्रेशन वगैरह का नाटक नहीं करते थे अपन, क्या लिखते थे, phi is equal to E dot A लिखते थे। यहाँ पे क्या लिखेंगे, B dot A, ठीक है। जहाँ पे पहले E लिखा था वहाँ पे आज B लिखेंगे। ऐसा हम कर क्यों रहे? Now the question that I have been like saying कि ऐसा अपन समझेंगे, मोनोपोल वगैरह समझेंगे। ये आपका एक गॉसेस लॉ इन मैग्नेटिज्म भी होता है, भी आपको मैग्नेटिज्म में गॉसेस लॉ लगाना पड़ेगा। देखना किस सिचुएशन में लगाएंगे अपन, जब लेट से आपके पास एक बार मैग्नेट है, क्या आप सभी को एक बार मैग्नेट दिख रहा है स्क्रीन पे? क्या ये साउथ और क्या ये नॉर्थ भी दिख रहा है आपको? और अगर हम यहाँ पे बच्चों एक क्लोज्ड सरफेस ले लेते हैं, छोटा यहाँ पे एक सरफेस ले लेते हैं, क्लोज्ड सरफेस लेना ज़रूरी है क्योंकि आपको याद होगा गॉसेस लॉ अपन क्लोज सरफेस पे लगाते थे। तो क्या मैं लिख पाऊंगा कि integral of B dot DA, देखना क्लोज सरफेस से मतलब ये, यानी कि मैं निकाल रहा हूँ magnetic flux on a close surface in a magnet will now always be zero. This will always be zero. ये आप इनफैक्ट एक हेडिंग बना सकते हो, गॉसेस लॉ ऑफ मैग्नेटिज्म। काफ़ी काफ़ी सिंपल सी चीज़ है जो कि कंसेप्चुअल क्वेश्चन बनाती है, बट कंसेप्चुअली भी आपको आना चाहिए फंडा। फंडा क्या है कि कोई भी क्लोज सरफेस पे याद है रिंग बनाते थे अपन, मैग्नेटिक फील्ड का जो फ्लक्स होता है वो जीरो होता है। अच्छा क्यों होता है, क्यों होता है ऐसा, क्यों होता है, ध्यान देना। अपने पास एक जो मैग्नेट है ना, उसको तोड़ने पे एक छोटी मैग्नेट ही बनती है। Apparently it happens that when you break this down into two magnets, ऐसा नहीं होगा कि प्लस एम एक तरफ चला गया, माइनस एम एक तरफ चला गया। इनफैक्ट ये जो मोनोपोल्स होते हैं, ये जो मैग्नेटिक पोल्स होते हैं ना, प्लस एम माइनस एम, ये इंडिविजुअली एग्जिस्ट नहीं करते हैं, आइसोलेटेड एग्जिस्ट नहीं करते हैं, नहीं करते हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि जब एक बार मैग्नेट को बीच से काट दोगे तो जो प्लस एम है यहाँ पे देखना माइनस एम अपीयर हो जाएगा, यहाँ माइनस एम और यहाँ पे प्लस एम एक साथ थे पहले, तो कोई इनिशियली मोनोपोल था ही नहीं। जैसे ही ब्रेक डाउन किया है माइनस एम इधर चला गया, ये प्लस एम इधर चला जाएगा, तो ये दो छोटी मैग्नेट्स बन गई आपकी, ठीक है। मैग्नेटिक मोनोपोल्स असल में यूनिवर्स में एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं। Therefore the total flux linked with a body whatever it is, वो मैग्नेट है तो देखना पूरी मैग्नेट को नहीं लिया अपन ने, we could easily take the entire magnet in this close surface. जितना एंटर कर रहा है उतना ही लीव कर रहा है, फ्लक्स बहुत सिंपल हो गया। हमने जानबूझ के क्या किया है, अपनी क्लोज सरफेस को यहीं पर रखा है, और हम देख पा रहे हैं, आप लोग भी देख पा रहे हो ना बच्चों, जितना एंटर कर रहा है फ्लक्स उतना ही लीव कर रहा है, उतनी ही लाइंस लीव कर रही है। तो जितनी लाइंस एंटर करती उतनी लीव कर रही, मतलब क्या हुआ, गॉस बाबा ने यहाँ पे भी बोल दिया, अपने फेमस गॉस बाबा बोले कि total magnetic flux linked with a closed surface is zero. Mathematically phi b equal to integral of B dot A on a closed surface is zero, ये उन्होंने कहा। And he is right also because the entering is equal to leaving. आप देख पा रहे हो लेफ्ट साइड में जितने एरोज एंटर करे हैं उतने ही लीव कर रहे हैं, और इसीलिए आप ये बोल पा रहे हो, ठीक है। तो जिन बच्चों ने गॉसेज लॉ देखा है उनको ए क्रिस्टल क्लियर हो चुका है। जिन्होंने अगेन गॉसेज लॉ अपनी इस चैनल पे नहीं देखा, देख जरूर लेना, बहुत मेहनत करती, बहुत मज़ेदार टॉपिक है, मेरा one of the favourite topics है, तो बहुत मज़ेदार ढंग से पढ़ा है अपन ने। और ये चीज़ अगर आपको अब क्लियर है, ठीक है, इस पर एज I said conceptually कहीं पे क्वेश्चन बन सकता है, न्यूमेरिकल तो क्या ही बनेगा, आंसर ही जब आउटपुट ही जीरो आ रहा है। तो कंसेप्ट क्या है, आप ध्यान देना, एक मैग्नेट को आपने ब्रेक डाउन किया ये सोच के कि इसको जब तोड़ेंगे तो नॉर्थ इधर हो जाएगा, साउथ इधर हो जाएगा, ये सोच के कि भाई आपका जो सरदार है वो खुश होगा, ऐसा नहीं होगा बच्चों। इनफैक्ट क्या होगा कि north south north south north south, तीन टुकड़ों में मैंने जैसे तोड़ा इसको, तो तीन टुकड़ों में ऐसा नहीं कि बीच वाले में कोई चार्ज वही नहीं आएगा, इसमें आएगा ना। और ये दोनों नॉर्थ साउथ जब साथ में थे, ये जब साथ में थे तब यहाँ पे कोई भी मोनोपोल स्ट्रेंथ नहीं थी। बात क्लियर हो रही? तो this is in fact how a magnet breaks down. आप हेडिंग बनाएंगे magnetic moment, magnetic monopole in fact, और ये जरूर लिखेंगे कि अगर आप मैग्नेट को ब्रेक कर देते हैं, फिर magnet is broken into number of pieces, then each piece becomes a magnet in itself, ना, each piece becomes a complete magnet in itself, है ना। ऑल्दो कंप्लीट वर्ड अब फ्यूटाइल हो गया है, कंप्लीट मैग्नेट ही होगा, अपने को पता है कि मतलब अगर टूट रहा है तो एक तरफ नॉर्थ साउथ भी होगा, एक तरफ भी नॉर्थ साउथ होगा। तो आपको रीजन समझ में आ रहा है मॉलिक्यूलर लेवल पे क्या हो रहा होगा। यहाँ पे मोटा मोटा तो ऐसे समझ में आ रहा है कि हाँ ये दोनों यहाँ पे जीरो बना रहे हैं, जीरो बना रहे हैं, माइनस एम प्लस एम जीरो बना रहे हैं। बट आपको एक मॉलिक्यूलर लेवल पे भी आइडिया लेना है कि तोड़ दिया है तो अपने को पता है यार एक इलेक्ट्रॉन को नहीं तोड़ सकते अपन। <laughs> एक इलेक्ट्रॉन को कैसे तोड़ेंगे, अल्टीमेटली मैग्नेटिज्म जो इलेक्ट्रॉन से आ रही है प्रॉपर्टी उसको नहीं तोड़ पाएंगे। तो that is why it will be split into two smaller magnets, each of the piece will be a complete magnet in itself. समझ में आ रहा है? और ये अगर हो गया है, ये ऐसा हो गया है तो ध्यान देना बच्चों कि आपको अल्टीमेटली मोनोपोल्स नहीं मिलेंगे, है ना। This in turn implies that magnetic monopoles do not exist. क्योंकि हम बोल क्या रहे हैं कि मैग्नेटिज्म की शुरुआत कहाँ से हुई, इलेक्ट्रॉन के स्पिन की वजह से, इलेक्ट्रॉन के रोटेशन की वजह से। वही इतना छोटे लेवल पे, ये देखना एंगस्ट्रॉम का लेवल, एंगस्ट्रॉम जानते हो 10⁻¹० मीटर, उस लेवल से अगर बड़ी बड़ी मैग्नेट बन के ये मैग्नेट बन रही है तो वही बात है कि इसको तोड़ोगे भी आप तो अल्टीमेटली आपको मैग्नेट ही मिलेगी। Monopoles individually north south plus M minus M नहीं एग्जिस्ट करते हैं, and ultimate individual unit of magnetism is a small dipole which is created by electron only. Okay, तो ये कंसेप्ट अगर आपको अब समझ में आया है, एक इस पे देखना क्वेश्चन कैसे आता है, बड़े सिंपल होते हैं और मज़ेदार होते हैं। तो देखना लास्ट सेगमेंट है अपने ये लेक्चर का कि मैंने एक मैग्नेट को कट कर दिया है, बार मैग्नेट की कटिंग भी अलग अलग टाइप से हो सकती है सर, आपको कैसा कट चाहिए। केस नंबर 1 हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के अलोंग ऐसे काट दिया, ये हुआ परपेंडिकुलर टू the axis ऐसे काट दिया। हमने क्या बोला ध्यान देना, नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ दोनों बन गए इस पर, लेंथ L/2 L/2 आधी हो गई। इमेजिन करो आप भी ये डायग्राम बनाओ बच्चों कि एल लेंथ की एक मैग्नेट को आपने दो टुकड़ों में बांटा, ठीक है। तो यहाँ पे पोल स्ट्रेंथ जो थी वो प्लस एम माइनस एम थी, तो क्या यहाँ पे पोल स्ट्रेंथ देखना आप ये plus M minus M plus M minus M हो जाएगी, क्या मैं बोल पाऊंगा? देखना कि एम डैश का वैल्यू यहाँ पे एम ही है, ये भी आप लिखना कि मोनोपोल्स की स्ट्रेंथ यहाँ पे प्लस एम माइनस एम जो थी बाद में स्प्लिट होने के बाद भी वही है, नंबर 1। दूसरी चीज मैं आपको यहाँ पे क्या पूछ रहा हूँ, मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू क्या है। आप देखो यहाँ पे अगर पीछे वाले केस में मैग्नेटिक मोमेंट की value small m into L थी, है ना, मैंने एल लिया है, 2L नहीं लिया, ध्यान देना, एल लिया है तो अभी L/2 L/2 में एम डैश की वैल्यू क्या मैं लिखूंगा, m into L/2, M dash क्या है, एक आधे हिस्से का मैग्नेटिक मोमेंट, इसका मैग्नेटिक मोमेंट, इसका मैग्नेटिक मोमेंट अलग अलग है, ये भी समझ में आ रहा है आपको। इनफैक्ट ये चीज़ कितनी हो गई है, हाँ यहाँ लिखते हैं m dash equal to m by 2, इन दोनों से देखो कैसे m dash equal to m by 2 लिखेंगे, समझ आ गया। And can you also tell me the time period how it will be affected? That is in fact not that easy, तो कैलकुलेट जरूर करना। मैं पूछ रहा हूँ बच्चों यहाँ पे कि मैग्नेटिक मोमेंट वगैरह तो सस्ता चीज़ है, आपको यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद है, टाइम पीरियड के फॉर्मूले में आता है। क्या moment of inertia initially m l square by 12 लिख सकते हैं? एक रॉड है जिसकी एल लेंथ है, उसकी axis which is perpendicular to its length passing through mid point के लिए मैग्नेटिक जो आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हैं वो m l square by 12 बोलते हैं। मैं डब्ल्यू यूज कर रहा हूँ क्योंकि एम हमने मैग्नेटिक मोनोपोल के लिए ऑलरेडी यूज कर लिया है। W is the weight, W is the mass of the magnet here. उस केस में m l square by 12 एक फॉर्मूला है रॉड का, तो यूज कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। यहाँ पे भी इनफैक्ट I dash की वैल्यू क्यों लिख रहे हैं अपन, टाइम पीरियड निकालना है। I dash की वैल्यू W by 2 हो गया, लेंथ भी L by 2 हो गया, और m l square by 12 formula शायद 11वीं में सीखा होगा। अभी मेरे को टाइम पीरियड चाहिए, कौन मुझे टाइम पीरियड बताएगा? What is the relation of T with T dash? T was 2 pi root I by M B. My friend T dash here देखना इस 2 पाई अंडर रूट ऑफ I की वैल्यू हो गई है। अगर ये चीज़ को और इसके साथ कंपेयर करेंगे तो I dash की वैल्यू I के टर्म्स में क्या है बच्चों? I dash is equal to I can see 1/2 plus 1/4, तो 1/8 I by 8, ठीक है। इस चीज़ का इतना लोड मत लो, खुद लिखोगे समझ में आएगा, नहीं लिख रहे हो इसलिए शायद ऊपर से जाएगा। तो ये W by 2 मास हो गया, आधा हो गया, और लेंथ भी आधी हो गई, तो ये लिखा है मैंने। ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूले को कंपेयर कर रहे हैं तो 1/8 आ रहा है रेशियो, और अगर 1/8 रेशियो आ रहा है तो देखो मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, A by 8, m की वैल्यू m by 2 हो गई, magnetic field is same, isn't this equal to t by 2? Isn't the time period t dash final time period becoming half of the initial? T by 4 लिखा है किसी ने, बट t by 2 है बच्चे क्योंकि अंडर रूट में है, तो बच्चों को ये चीज़ें क्लियर हो रही है। I can go through most of your comments and some of you are actually following up. जो नहीं फॉलो करे लिखना ज़रूर इस चीज़ को। Cutting of the magnet perpendicular to the axis बोलते हैं, कुछ रटने वाली बात नहीं है, कंसेप्चुअल बात है। इस पर एक दो क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में भी दे रहा हूँ, जैसे कि ये क्वेश्चन है अभी जो पूछा है वही चीज़ यहाँ पे पूछ रहा हूँ, तो ये आपका होमवर्क का पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। इसको इनफैक्ट अभी ट्राई करके आंसर करना है तो भी कर लो। और केस नंबर 2 भी देखना बेटा कि कैसे if you have cut it along the plane, actually cutting along the plane, और इसी तरह से अपन लेंसेज भी कट करेंगे थोड़े दिन बाद। अभी जो बच्चे 12th में हैं याद करो ऑप्टिक्स में भी इस तरह की कटिंग अपन करते हैं, एक बार ऐसे कट किया, एक बार ऐसे कट किया, ड्रॉपर्स जानते होंगे इस बात को। ऐसे कट किया तो हो क्या जाएगा, यहाँ पे मोनोपोल स्ट्रेंथ डिवाइड हो जाएगी, जो प्लस एम और माइनस एम है, देखना यहाँ पे प्लस m/2 और प्लस m/2 हो जाएगी, ये माइनस m/2 -m/2 हो जाएगी। How come? इन दोनों को देखो क्लब करो ना साथ में, इन दोनों को चिपका दो, ये बनना चाहिए, ठीक है। अच्छा, लेंथ इस केस में सेम है, लेंथ इस केस में मैं देख पा रहा हूँ कि ऊपर नीचे सेम है। आपको वही चीज़ें कंपेयर करनी है इन सब में कि यार शुरुआत में तो मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू m into L थी, अभी क्या हो गया है, m dash की वैल्यू m/2 हो गया है दोनों साइड में, पर लेंथ सेम है। पिछले वाले में L/2 हो गया था, इस केस में m/2 हो गया, तो relation between these two is same, m dash is m/2। ये चीज़ कंपेयर कर सकते हो आप। फिर दूसरी चीज़ क्या कंपेयर कर सकते हो आप, इनका मोनोपोल स्ट्रेंथ है ना। मोनोपोल स्ट्रेंथ को ही अगर अपन ने सबसे पहले लिख दिया था कि small m dash is m/2, तो देखना इसका एक रीज़न अपन ऐसे भी दे सकते हैं। अच्छा देखना कि कैसे यहाँ पे जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है ना, उससे m की वैल्यू प्रोपोर्शनल है। एरिया की वैल्यू सपोज a ले रहे हैं अपन, एरिया की वैल्यू अगर हम a ले रहे हैं तो मैं बोल सकता हूँ कि m is proportional to area. Magnetic monopole strength जो क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है ना उस पर प्रोपोर्शनल होती है। यहाँ पे वैल्यू एरिया की a/2 हो गई, a/2 हो गई, तो मोनोपोल स्ट्रेंथ m dash भी क्या हो गया, m/2। I think that is clear to you. Magnetic moment भी क्लियर है। अगर मैं इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया वगैरह भी पूछूं, निकाल सकते हो बोलो, या घबरा जाओगे? आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, W लिख रहे थे ना अपन, क्योंकि m तो अपन मास के लिए लिख नहीं सकते, मैग्नेटिक मोनोपोल स्ट्रेंथ m है। देखना अगेन WL square by 12 जो कि एक रॉड का होता है, और I dash की वैल्यू यहाँ पे W/2 हो गई क्योंकि आधे में तो डिवाइड कर ही दिया है, बट लेंथ अपेरेंटली सेम है, ये आ जाएगा आपका I/2, ठीक है। देखना ये है और ये है, तो T by T dash भी निकाल के बता सकते हो क्या? I am asking you actually a very simple question, but बात वही है कि जो बच्चे समझ चुके हैं वही आंसर कर पाएंगे। तो ये लास्ट चीज़ है बच्चे, मैं जाने दे रहा हूँ, मुझे खुद को जाना है, मेरा प्लस का लेक्चर होता है इसके बाद, ठीक है। बट ये लास्ट चीज़ आंसर कर दो, टी बाई टी डैश क्या हो जाएगा? Everything is there in your radar. T का जो फॉर्मूला था 2 pi under root I by M B, और अभी तुम्हें पता है कि I dash भी कितना हो गया बेटा I/2, और एम डैश भी कितना हो गया m/2। They basically remain same, time period same रहता है, 1:1 रहता है। वेरी नाइस, चलो लव you all, बहुत अच्छा, आप लोगों ने भी अच्छी मेहनत करी, इसका परिणाम बिल्कुल मिलेगा। ये एक और क्वेश्चन है, वैसा ही होमवर्क में दे रहा हूँ। तो ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और सारे अभी जो रिसेंट ईयर्स में आए मैं होमवर्क में दे रहा हूँ बच्चों। आपको क्या करना है, इनको लगाना है, कमेंट्स में आंसर लिखना है, जो चीज़ नहीं आएगी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आना ही है, और वहाँ पे नए क्वेश्चन भी होंगे ऑफकोर्स। और ये कंपेरेटिवली चार्ट है दोनों के बीच में, किन के बीच में, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का फंडा है, एक मैग्नेटिज्म का फंडा।
अपन ने देखा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में कांस्टेंट 1 बाय एप्सिलॉन not होता है, यहाँ पे म्यू नॉट पी होता है, यहाँ पे एम होता है। Formula of electric field on the equatorial point, on the axial point, ठीक है, और formula for torque, formula for potential energy. तो ये सारी चीज़ अपन ने पढ़ ली, बट मैंने देखा एक ही टेबल में आपको अगर इस तरह से दे देंगे तो आपको शॉर्ट रिवीजन के लिए ये टेबल यूजफुल हो जाएगा। तो मेक श्योर ये सारे फॉर्मूले आपने भी लिखे हैं जब अपन ने बताया इस पूरे लेक्चर में, और एक पेज पे भी मैंने बता दिए। यस, ये डायपोल एनालॉजी है, मतलब दोनों को आप कंपेयर कर रहे हो कैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स मैग्नेटिज्म सेम है, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन है होमवर्क में, इनके आंसर मैं आपको दे दूंगा। और यस, हमें क्या करना है, ये जो रिसेंट ईयर्स के 2019 2020 के क्वेश्चन है ना, इनको आपको अभी ट्राई करना है। और हम एक PYQ session करेंगे mostly on Monday 1:30 to 3, so you be present then. And जो बच्चे अपने इस चैनल पर रेगुलर हैं उनको तो पता ही होगा, जिन बच्चों को नहीं पता ये शेड्यूल है 11th का PCM, 12th का PCM, 11th का, इनको टाइमिंग नोट कर लें आप। और नहीं अगर याद रहता है तो टेलीग्राम पे रिमाइंडर हम भेजते हैं, टेलीग्राम पे हम नोट्स भी भेजते हैं, पूरा शेड्यूल बताते हैं। Not just these classes, special classes भी अपनी जो कि फ्री क्लासेज ही होती है, unacademy प्लेटफॉर्म पे होती है। तो unacademy.com/jayantnagda आप लोग फॉलो अप कर सकते हैं वेबसाइट पे, या unacademy की लर्निंग ऐप पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे भी बच्चों आप @jayant nagda search करेंगे, मेरी प्रोफाइल आ जाएगी। उस पर बने रहने का क्या फ़ायदा है, we are interacting mostly on Instagram, Facebook वगैरह पे भी मैं आपको लेक्चर्स के रिमाइंडर वगैरह भेजता हूँ, आपको पता रहेगा कब कौन सा लेक्चर क्या हो रहा है। बहुत सारी बातचीत, doubt clearing session and mostly poll bound practice, which is the reason बच्चे क्यों इंप्रूव करते हैं day by day, week by week. ऐसा नहीं कि एक ही दिन में आप एग्जाम में जाके मचा दोगे। अगर यहीं पे एक दो क्वेश्चंस में हालत टाइट हो रही है बच्चों, तो समझ जाओ कि आपको पोल बाउंड प्रैक्टिस, जो कि बातचीत भी करते हैं, गाइडेंस भी करते हैं, बट ये यार मेन चीज़ है। बहुत सारी चीज़ें अपन ने ऐसी स्पेशल क्लास में यानी फ्री क्लासेस में करी, आपको वो जो एनवायरनमेंट है ना, मतलब जिस भी एग्ज़ाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो CET है, स्टेट का कोई WBJEE इस तरह का एग्ज़ाम है ना, या फिर किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट का इंजीनियरिंग एंट्रेंस है, या नीट एग्ज़ाम है, जो भी आपका एम है, do definitely see some of my special classes. उसमें अपने इस तरह की बहुत सारी प्रैक्टिस करी जैसी एग्ज़ाम में होती है। और बात यह कि यस, टाइम लिमिट में आपको मैक्सिमम क्वेश्चन करके डे बाय डे बेटर बनना है। जैसे अपने बच्चे ऑलरेडी बन चुके हैं, जो बच्चे इस चैनल पे रेगुलर हैं उनको पता है कि हमारे रिजल्ट्स क्या हैं। जिन्होंने नहीं देखा अभी आप देख सकते हैं, अब रिजल्ट बोलेगा इस तरह का एक सेशन हमने किया है। अपने पहले बैच के रिजल्ट्स हमने वहाँ पे बताए हैं, बच्चे अंडर 15 रैंक भी लाए हैं। और आप लोग अपने किसी भी बैच में कभी भी आ सकते हैं। अपने अपकमिंग इमर्ज और इवॉल्व बैचेस में भी टॉपिक्स बहुत सिंपल है, है ना।
उनमें आप आ सकते हैं। जो बच्चे अगले मेन और एडवांस की प्रिपेयर कर रहे हैं, कुछ ही महीनों में है एडवांस, आप उसमें भी आ सकते हैं। अपने ऐसे कोटा के दोस्त हैं जो कि कोटा में ही पढ़ाते थे पहले, बट अब Unacademy पे पूरे देश भर के, दुनिया भर के बच्चों को इनफैक्ट पढ़ाते हैं। Yes, we have NRI students also. तो यस बच्चों, आप न्यूक्लियस वाइब्रेंट बंसल के बैचेस में जा सकते हैं जो कोटा में ही पहले पढ़ाते थे। ऐसे ऑथर्स जिनकी बुक्स आप पढ़ते हैं ऑलरेडी, आप लोग N Awasthi sir, MS Chauhan sir, DC Pandey sir की बुक्स I am sure पढ़ते होंगे, नाम जानते होंगे एटलीस्ट। और वो जब आपको लाइव पढ़ाएंगे, ऐसे बहुत सारे ऑथर्स आपको लाइव पढ़ाएंगे, बच्चों अलग ही माहौल होगा, अलग ही लेवल पे आपकी एनर्जी होगी, आप में एक सिंसियरिटी होगी, डिसिप्लिन होगा, सीरियसनेस होगी। अगर ये चीज़ें आपके अंदर लैक कर रही है, then I will highly advise कि आप आज ही Unacademy की लर्निंग ऐप डाउनलोड करें। Unacademy लर्निंग ऐप आपके पास होनी ही चाहिए। इस पर अगेन I said बहुत सारी फ्री क्लासेस हैं। आप Unacademy लर्निंग ऐप को जाके खोल के उसमें जयंत सर्च करें और उसमें आप लोग फाइंड करें मेरी प्रोफाइल, उसमें बहुत सारी क्लासेस आपको जयंत कोड से अनलॉक करके फ्री में देखने को मिलेगी। ये कोड आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी देता है, चाहे आप IIT JEE aspirant है, नीट एस्पिरेंट है, whatever you are aspiring in life, <laughs> आप है ना CBSE board का भी प्लान ले सकते हैं। तो उसमें सारे courses done by literally every educator, this is the best thing. ऐसा नहीं कि आपको एक ही बैच में एक्सेस मिलेगा, 12th में रह के 11th में क्या चल रहा है वो भी देख सकते हो, ये 12th का बैच, ये एक और साइड में 12th का बैच, उसमें क्या चल रहा है वो भी देख सकते हो। तो you can have like unlimited access to all the content, सारे कोर्सेज, सारे पुरानी रिकॉर्डिंग, नई लाइव क्लासेस, नया मटेरियल PDF form में होगा, रिटर्न फॉर्म में भी होगा, प्रिंटेड भी होगा, और ये बहुत सारी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं एट 2100 पर मंथ। बच्चों 2100 पर मंथ से ज़्यादा अगर आप कहीं पे दे रहे हैं JEE की तैयारी के लिए, ऑलरेडी आप लोग गुनाह कर रहे हैं, क्योंकि आपको उससे कम में बहुत अच्छे लेवल की है ना, not just like ऐसा नहीं कि अफोर्डेबल है तो वेस्टेज है, नहीं, this is the best thing out there यार। आपको पता होगा कि कैसे आप जयंत कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट लेके ये कोई भी प्लान को आप 24 मंथ या 18 मंथ्स का ले, अगर आप लोग छोटी क्लासेस में हैं। अगर आप ड्रॉप ले रहे हैं तो आपके पास एक ही साल है, उस केस में आप एक साल का लें, बट यस एम सेट करें लाइफ में और प्रिपरेशन चालू करें, अपनी प्रिपरेशन आज ही चालू करें। And you can always go to my Unacademy profile to see what kind of like facilities are there. इस कोड से आप लोग ICONIC subscription पे भी मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं, जिसमें आपको एक पर्सनल कोच गाइड करेगा कि कैसे प्लान करके देगा आपको क्या देखना चाहिए, कौन सा कोर्स आपके लिए बेस्ट है, तेरा बैकलॉग अगर इस तरह का है तो उस क्या देखना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको एक पर्सनल गाइड रेगुलरली बताता है, आपको इनफैक्ट एनकरेज भी करता है टू do your best, और कहीं पे गलती होती है तो वो सुधारता भी है। पर्सनल कोच का यही काम होता है, वो आपको हेल्प करेगा अगर आप ICONIC subscription लेते हैं। ICONIC subscription में आपको प्रिंटेड नोट्स भी मिलते हैं, आपको पता होगा कि प्रिंटेड नोट्स भी ICONIC subscription में मिल रहे हैं, यहाँ पर नहीं है बट मैं बता रहा हूँ आपको। और ये जुलाई का जो ऑफर है बेटा, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता हो जो बच्चे अपने ICONIC subscription लेना चाह रहे हैं, और क्योंकि अभी प्राइसेस बहुत हाई थी ना, बट आपको अब पता चलेगा कि the prices are actually on 10% off, ठीक है। This is the price for entire 2 years mind you, ठीक है। 2 इयर्स का जो प्राइस है ना वो ये है। आपको उस पर I think 31 अगस्त तक है ना एक्सटेंशन मिल रहा है, तो वो चीज़ आप चेकआउट करो। और डेफिनेटली आपको Unacademy पे जो अपकमिंग बैचेज हैं, अपना इग्नियस बैच 21 एस्पिरेंट के लिए चालू हो चुका है कल से। इमर्ज बैच क्लास 11th वालों का होता है, तो फिर से यूनिट्स एंड डायमेंशन से साथ साथ चालू है। इवॉल्व बैच इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से सब कुछ आपने पढ़ना है, 7 तारीख से बैचेस चालू हैं। ड्रॉपर्स के बैचेस भी 14 से चालू हो रहे हैं। ये सारे अपकमिंग बैचेस है, मतलब आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है तो शुरू से पढ़ने का मौका मिलेगा। अगर आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ लिया तो बिल्कुल आओ अपना मैग्नेटिज्म इवॉल्व में जस्ट चालू ही हुआ है। बहुत सारे बैचेस है बच्चों प्रिपरेशन के लिए, बैकलॉग के लिए भी बैचेस है आपको। यस, बग्स बाउंटीज ऑन, कोई भी कभी भी किसी Unacademy चैनल पे इनअप्रोप्रिएट कंटेंट को रिपोर्ट करने के लिए डिस्क्रिप्शन में फॉर्म दिया जाता है। And thank you so much for being a part of this session बच्चों। Unacademy कॉम्बैट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जयंत कोड से अनलॉक करें आप उसको, प्राइजेस जीतें, और जब भी मज़ा आ जाए शेयर करें, #JLiveDaily से शेयर करें। @jayant nagda मुझे इंस्टा पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे ज़रूर फॉलो कर लें, और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं, ठीक है बच्चों। तो चलो मिलते हैं कल के लेक्चर में, इसमें इलेक्ट्रिक अर्थ मैग्नेटिज्म की बात होगी, और उससे पहले आप लोग थोड़ी सी ये जो होमवर्क दिया उसमें प्रैक्टिस कर लेना। See you very soon tomorrow at the same time. Bye, take care, keep practicing.